मंजिल यूँ ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से घोंसला कैसे बनता है, बोली तिनका तिनका उठाना पड़ता है। बच्चों स्वागत करता हूँ आपका विजेता सीरीज में, जहाँ पे आज अपन करने वाले एक और इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है वेक्टर। इस चैप्टर में मैं आपको सिखाऊँगा। देखो बहुत बच्चे इस चैप्टर से डरते हैं क्योंकि फिजिक्स में जब आपने पढ़ा था बिल्कुल बेसिक पढ़ा था, अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें रैंडमली आती है, तो आपको यहाँ पर देखो कॉन्फिडेंस दिलाना है और साथ ही साथ आपका सवाल भी जो है वो बिल्कुल सही करवाना है। देखो मेरा मकसद सवाल सॉल्व करवाना नहीं है, मेरा मकसद है तुम्हारे दिल में भाई वो बसा देना कि जब भी सवाल आए तो सर ये सवाल ऐसे हो जाएगा, अपन को बस ये कॉन्फिडेंस जो है वो डेवलप करना है। तो बच्चों स्वागत है आपका, my name is रौनक और आज अपन करने वाले इस बहुत ही प्यारे चैप्टर को। तो तैयार हो जाइए कॉपी और पेन लेकर, ठीक है। सबसे पहले देख लेते हैं अपन क्या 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 करना है अपन को इस चैप्टर में। सबसे पहले अपन इसके बेसिक कंसेप्ट सीखेंगे, जहाँ पे अपन देखेंगे वेक्टर क्या होता है, कैसे कैसे इसको अपन डिफाइन कर सकते हैं, कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कैसे इसका magnitude निकाल सकते हैं, ये सब बातें अपन करने वाले हैं। फिर इसके बाद अपन देखेंगे कि भाई वेक्टर ज्वाइनिंग टू पॉइंट्स, मतलब दो पॉइंट्स को ज्वाइन करके वेक्टर कैसे बनता है। फिर अपन इसके स्केलर और Vector product की तरफ आएँगे और फिर जितने भी मिसलिनियस कंसेप्ट हैं वो सारी चीजें अपन इसके अंदर बात कर लेंगे। तो बच्चों तैयार हो जाइए, चालू करते हैं। देखिए सबसे पहले एक चीज इस चैप्टर को पढ़ाने से पहले कई बच्चे पूछे सर आ, फील कैसे आती है मैथ्स में, है ना। ये बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है। कई बच्चे सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं सर हमारे मार्क्स आ जाए, कई बच्चे इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि मैथ्स उनका जुनून होता है, और कई बच्चे इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि ठीक है सर आगे हमें बहुत पैसा कमाना है एंड सो ऑन सो ऑन। देखो एक चीज बताऊँ, जो भी करो पूरा जुनून से करो, ठीक है, और जुनून और पेशेंस दोनों मिलकर भाई एक जो कॉम्बिनेशन बनेगा उससे आपकी मैथ्स जो है बिल्कुल है ना अब बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो चालू करते हैं Vector Algebra. चलिए बात करते हैं यार ये वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है। अच्छा आ, थोड़ी बहुत नॉलेज सबको होगी जहाँ पे वेक्टर और स्केलर आपको पता होगा, ठीक है। तो स्केलर चीज क्या होती है और वेक्टर क्या होती है, इन दोनों में एक डिफरेंस होता है, है ना, अगर आप मुझे बता पाए। हाँ बहुत ही बढ़िया, जो आपने सोचा वही कि सर जैसे जैसे मैंने आपको बोल दिया कि 10 किलो मेरा वजन, तो ये कौन सी क्वांटिटी हो गई, स्केलर, ठीक है। मैंने बोला तुम्हें इस direction में कितना फोर्स लगाना है, हाँ बहुत ही बढ़िया, मान लो फाइव, ठीक है, आ, इस direction में, तो भाई यहाँ पे direction और उसके साथ साथ जितना फोर्स लगाना है वो दोनों डिफाइन कर दिया, ठीक है ना। तो ये वाली क्वांटिटी क्या हो गई, वेक्टर। चलिए तो अपन बात करते हैं, ध्यान से देखिए, those quantities which have magnitude but not direction are called scalar, ठीक है, जिसमें magnitude है, है ना, पर direction नहीं है, वो स्केलर्स हो गए। इसके एग्जांपल्स हैं जैसे राम का वेट 16 केजी है, ठीक है, ये एक स्केलर क्वांटिटी हो गई। जैसे अगर मैं बोलूं टेम्परेचर कितना है, फिफ्टी यहाँ पे कोटा में चल रहा है 48 डिग्री, 48 डिग्री सेल्सियस क्या, हाँ तो ये क्या है, स्केलर है। क्लियर है क्या? पर वहीं पे अगर मैं बात कर दूं जिसमें magnitude के साथ साथ direction भी है, है ना भाई, those quantity which have magnitude as well as direction, ये कौन सी क्वांटिटी हो जाएगी, वेक्टर क्वांटिटी, जो अपन फिजिक्स में देख चुके हैं, ठीक है ना। चलिए अब मैं कुछ एग्जांपल्स आपके सामने लेकर आया हूं, आप मुझे सिर्फ ये बता दीजिए वेक्टर है या फिर स्केलर है। तो सबसे पहला एग्जांपल है टेन केजी। जल्दी से सोचिए, क्या इसमें magnitude है? बिल्कुल सही, पर क्या direction है? नहीं। और अगर direction नहीं है तो ये वाली क्वांटिटी कौन सी हो जाएगी, स्केलर। लिख लीजिए ये कौन सी क्वांटिटी हो गई, स्केलर। क्लियर है क्या? अगला टू मीटर नॉर्थ वेस्ट। अब देखो direction के साथ साथ magnitude है, इसका मतलब ये कौन सी क्वांटिटी हो जाएगी, वेक्टर। क्या ये सब लोग समझ पा रहे हैं? क्या ये हर एक बच्चे को समझ आ रहा है? फोर्टी डिग्री, फोर्टी डिग्री, जल्दी से बताइए क्या ये स्केलर होगी? एस लिख देते हैं, है ना, स्केलर का क्या आ जाएगा, एस। अगला फोर्टी वॉट, भाई ऑब्वियस सी बात है, बस सिर्फ magnitude है तो ये कौन सा हो गया, स्केलर। भाई टेन, टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, है ना भाई, ये भी एक स्केलर क्वांटिटी। और वहीं पे अगर मैं आप इसकी बात करेंगे तो ये कौन सा आ जाएगा, vector, ten, twenty metre per second square, है ना, क्यों, वेलोसिटी है। क्लियर है क्या? तो भाई ये कौन सी क्वांटिटी हो गई, वेक्टर। डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, ये सब वेक्टर क्वांटिटीज होती हैं। चलिए आगे बात करते हैं रिप्रेजेंटेशन की। सर रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ध्यान से देखना। देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, यहां पे मैंने बोला भाई ये एक्सिस बना दी, अपन ने क्या किया, ये ओरिजिन है, ये क्या है, ओरिजिन, और ये पॉइंट है, है ना, ये पॉइंट है। मैंने क्या किया, इन दोनों को ज्वाइन कर दिया। क्लियर है क्या? ध्यान से सुनना, है ना भाई। अब मैंने क्या कहा, इसकी direction में मुझे एक वेक्टर लिखना है, ये OA की direction में, किसकी direction में, OA की, ठीक है। इसको, इस पॉइंट को मैंने बोल दिया x comma y comma z, ठीक है, थ्री की अपन बात कर लेते हैं डायरेक्ट। तो मुझे किसकी direction में लिखना है, OA की direction में, O से A, ठीक है ना, O से A की direction में एक वेक्टर लिखना है। कैसे लिखूं, तो ध्यान से सुनना बच्चों, आप हमेशा याद रखिए जब भी दो पॉइंट हो आप वेक्टर कैसे लिख सकते हैं, आपको क्या काम करना है, दिस माइनस दिस. क्लियर है क्या? अब ये वाली बात करें, ये जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो है तो माइनस करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो x माइनस जीरो ये क्या हो जाएगा भाई, ध्यान से देखना, ये हो जाएगा x माइनस जीरो और किसकी direction में, आई कैप, है ना भाई। आ, ये वाली direction क्या हो जाएगी, आई वाली, ठीक है, x माइनस जीरो, फिर, फिर y माइनस जीरो, फिर क्या हो जाएगा भाई, y माइनस जीरो और ये हो जाएगा j cap plus z minus zero k cap, ठीक है ना, ये इस तरीके से। तो अगर मैं आपसे बोलूं OA की direction में कौन सा वेक्टर होगा, वो आप बोलेंगे x i cap plus y j cap plus z times of k cap. क्या ये सब बातें समझ में आ रही है? अब मैं बोलता हूं इसका magnitude क्या है, है ना भाई, ये O से A तक जो आपने वेक्टर लिखा है, है ना, इसकी direction में ये वेक्टर तो हो गया, अब, अब सिर्फ ये एक पर्टिकुलर लेंथ ले ली मैंने ओ ए, है ना, इसका magnitude क्या है, तो भाई दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, है ना भाई, x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus z two minus z one का स्क्वायर। तो यहां से आप क्या बोलेंगे सर, ओ ए, ओ ए इसका magnitude होगा, क्या हो जाएगा भाई, दिस माइनस दिस का square which is equal to under root times of लिख लीजिए x square plus y square plus कितना हो जाएगा बच्चों, जेड स्क्वायर। क्या ये सबको स-, बात समझ में आई, ठीक है ना। तो भाई direction ये हो गई, है ना, और magnitude ये हो गया। तो वेक्टर का ये समझ गए, समझ में आ गया कि भाई वेक्टर लिखा कैसे जाता है अगर दो पॉइंट है तो। चलिए अब मैंने क्या बोला, एक और बात यहां पे मैं बोल देता हूं, ध्यान से सुनना। मैंने बोला मुझे इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर, सर ये यूनिट वेक्टर क्या होता है, जिसका magnitude क्या होता है वन। मुझे इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर बता दो। देखो direction है तो direction तो ये रही, और इसका magnitude वन होना चाहिए। अभी इसका magnitude निकाला था वो ये आ गया, तो इसकी, इसका magnitude वन करने के लिए इससे क्या कर देंगे, डिवाइड। तो भाई देखना ध्यान से सुनना, ओ ए और अगर इसका magnitude वन है तो ऊपर ऐसे कैप बना देते हैं, ठीक है। तो ये कैसे लिखा जाएगा, ये direction हो गई और नीचे क्या हो गया इसका magnitude, ताकि अपन ने क्या बना दिया इसको, इसका magnitude को क्या बना दिया वन। तो भाई क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा x i cap plus y j cap plus z times of k cap upon under root of कितना हो जाएगा x square plus y square plus z square. क्या ये समझ में आया सबको? तो यानी अगर मैं आपसे बोलूं कि मेरे पास कोई ए वेक्टर है, मेरे पास क्या है, कोई ए वेक्टर है, इसकी direction में एक मुझे यूनिट वेक्टर लिखना है, तो क्या करोगे आप, बोल दोगे सर ए कैप जो होगा वो इसकी direction में क्या होगा, एक यूनिट वेक्टर। और इसको लिखने के लिए आपको कुछ नहीं करना सर, इस वेक्टर को इसके magnitude से क्या कर देंगे, डिवाइड। जैसे ही आप डिवाइड करेंगे आपके पास क्या आ जाएगा, इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर आ जाएगा। क्या ये बातें सबको समझ में आ रही है? देखो आज चीजें मेरे को सिर्फ समझानी नहीं है, तुम्हारे दिल में बिल्कुल बसा के रखनी है, ठीक है ना, क्योंकि ये, ये जो चैप्टर है ना बहुत प्यारा है, और इससे भी प्यारा है अगला चैप्टर जो अपन करेंगे विच इज थ्री डी, ठीक है ना। ये दोनों चैप्टर बहुत बहुत प्यारे हैं, और अगर, अगर तुम इसको दिल से नहीं समझे ना कि इसके कंसेप्ट नहीं, सिर्फ फॉर्मूला याद करके अगर तुम सोच रहे हो कि, अ, इसके सवाल कर लोगे तो हो सकता है सवाल कर लो, पर जो मजा आने, आने वाला है ना, अ, जो चीजें समझने के बाद, वो, वो मजा बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्लियर है क्या? तो तुम्हें बिल्कुल मैं, मैं तो यही रिकमेंड करूंगा, जो जो चीजें समझा रहा हूं एक बार समझ लो, सवाल एक भी नहीं बचेगा। क्लियर है क्या? सारे तुमसे सवाल हो जाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं, ध्यान से सुनना। Here point A from A start, ये, ये ठीक है। अब देखना ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, मेरे पास दो पॉइंट है, मेरे पास क्या है, दो पॉइंट। ये पहला पॉइंट हो गया, ठीक है, ध्यान से सुनना, ये अपने पास क्या हो गया, पहला पॉइंट हो गया ए, और ये मेरे पास दूसरा पॉइंट हो गया बी, ठीक है। ये पहला पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट, मेरे को ए से बी तक एक वेक्टर लिखना है। कहां से कहां तक, ए से बी तक। तो ए से बी तक अगर लिखना चाहते हो क्या बोलोगे सर, ए से बी तक चला और यहां पे क्या लगा दिया, एरो। ए से बी तक अपन ने एक वेक्टर लिखने की कोशिश करी है, ध्यान से सुनना।
मैंने क्या बोला, अगर ये वेक्टर जो है इसके, इसके पॉइंट्स मैं लिख देता हूं x one, y one and z one, और इसके पॉइंट मैंने लिख दिए x two, y two and z two. क्या ये बात समझ में आई? तो मुझे अब क्या करना है, मुझे लिखना है ए से बी तक की direction में एक सिंपल वेक्टर। तो अभी अभी अपन ने क्या सीखा था, अभी अपन ने सीखा था सर ये वेक्टर कैसे लिखा जाएगा, इसका एक्स कंपोनेंट माइनस इसका x component which is x two minus x one times of i cap plus y two minus y one times of j cap plus z two minus z one times of k cap. और इस तरीके से आपने क्या किया, ए बी वेक्टर का लिख दिया। क्लियर है क्या? तो ये चीज समझ में। अब, अब मैं क्या सुन-, समझाना चाह रहा हूं, ध्यान से सुनना। मैंने बोला ये ए, ए पॉइंट जो है इसका पोजीशन वेक्टर। अब, अब यहां पे समझना, ये तो अभी ए बी वेक्टर लिखा है, अब मैं किसी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, किसी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या होता है, उसकी पोजीशन बताता है। क्लियर है क्या? तो यहां पे लिखते हैं position vector of point A. Clear है क्या? ए पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, इसको मैंने ऐसा स्मॉल ए वेक्टर लिख दिया। अब, अब ये ए वेक्टर क्या बताएगा, इस ए पॉइंट की पोजीशन किसके रिस्पेक्ट में, ओरिजिन। क्लियर है क्या? ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ये पोजीशन बता देता है। तो ये क्या आएगा भाई, ये इसके जो कंपोनेंट है वो लिख दो, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. क्या ये बात समझ में आ रही है? अच्छा, अब अगर ये तुम्हें समझ में आ गई, मुझे ये बता दो position vector of point B क्या होगा। पॉइंट बी, पॉइंट बी मैंने इसको बोल दिया बी वेक्टर, जल्दी से बताएँ इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या बोलोगे। बहुत ही बढ़िया, आप बोल दोगे सर ये हो जाएगा x two i cap plus y two j cap plus z two times of k cap. Clear है क्या? तो इससे आपने क्या किया, position vector of point B लिख दिया। अब मुझे क्या समझना था, मुझे समझना था ये चीज कब आएगी, तो त-, ये कब आएगी, जब मैं इसको इसमें माइनस कर दूंगा। क्लियर है क्या? X two minus x one, y two minus y one, z two minus z one. तो अब अगर मैं ये बोलना चाहता हूं कि अगर मुझे ए बी वेक्टर लिखना है तो क्या मैं ये बोल रहा हूं कि भाई position vector of point B minus क्या कर देंगे, minus position vector of point क्या कर देंगे ए। और इस तरीके से अपन क्या लिख सकते हैं, किसी भी वेक्टर को लिख सकते हैं। अगर मुझे दो पॉइंट पता है मतलब उनके पोजीशन वेक्टर पता है, कैसे, बिल्कुल इजीली। और अगर पोजीशन वेक्टर पता है उन दोनों को माइनस करने पे क्या आ जाएगा, ए बी वेक्टर आ जाएगा। क्या ये बातें समझ में आ रही है? क्या ये चीजें क्लियर हो रही है आपको कि इस किस तरीके से? बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सर, सर ये, ये जो चीज है, ये जो चीज है, आ, ये तो हमेशा वेक्टर ही होता है। हाँ ये सही बात है, वेक्टर होता है, और, और, और ये एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को ले जाता है। नहीं, ये कभी-कभी पोजीशन भी तो शो कर देता है। कैसे भाई, देखो ये वाला पॉइंट है, ये, ये वेक्टर आ गया। अब ये, ये, ये किसको शो कर रहा है, ये पॉइंट ए की पोजीशन को शो कर रहा है। हाँ आप बोलना चाहेंगे सर ये ओए वेक्टर भी यही है क्या? हाँ ये सही बात है, ये ओए वेक्टर अगर आप निकालोगे वो भी यही आएगा। क्लियर है क्या? तो ए वेक्टर क्या चीज हो जाएगी, ओ माई, आ, ओ ए। क्लियर है क्या? आ, और अगर मैं बी वेक्टर लिखूंगा तो ओ बी वेक्टर।
चलिए इसे जल्दी से लिख लीजिए। तो पोजीशन वेक्टर समझ में आया कि भाई किसी पॉइंट की पोजीशन लिखना, भाई और लिखते कैसे हैं, अगर x one y one z one है तो x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. अगर दो पॉइंट पता है तो फिर वेक्टर कैसे लिखना है, आ, जो लास्ट वाला है, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं उसे, आ, जहां से चालू हुए और जहां खत्म, तो जहां खत्म माइनस जहां से चालू हुए। क्लियर है क्या? चलिए टर्मिनल पॉइंट, तो ये अब अपन ने क्या बोला, लेंथ किसी भी वेक्टर की है ना, तो भाई इनिशियल टर्मिनल, तो टर्मिनल माइनस इनिशियल कीजिए और उसका magnitude ले लीजिए। अब मैं, अब मैं सिंपली तुमसे कुछ सवाल करवाना चाहता हूं ताकि मेरे को ये, ये, ये रह जाए कि हाँ तुम्हें समझ में आ रहा है। पर इससे पहले मैं एक बार magnitude की बात मैंने पहले कर ली है, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि मेरे पास एक पॉइंट है, ये पॉइंट है one comma one comma one, ये पॉइंट क्या है one comma one comma one, ये ए वेक्टर है, ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है। ये कौन सा पॉइंट है भाई, बी पॉइंट है, ये है टू थ्री फोर। क्लियर है क्या? मुझे क्या करना है, ए बी वेक्टर लिखना है जल्दी से। सब बच्चे ए बी वेक्टर बता दो भाई, ए बी वेक्टर क्या होगा, क्या करोगे, दिस माइनस दिस करोगे तो ये आ जाएगा i cap plus two j cap plus कितना आ जाएगा थ्री के कैप। समझ में आ गया? दिस माइनस दिस करा, टू माइनस वन आजकल वन होता है। क्लियर है क्या? इस तरीके से। अब इसका magnitude क्या होगा, तो आप बोलोगे सर इसका magnitude निकालना है, मतलब ए बी वेक्टर की आप Magnitude की बात कर रहे हो, यह हो जाएगा अंडर रूट टाइम्स ऑफ इसका कोफिशिएंट वन है तो वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। और आजकल इसका वैल्यू मार्केट में फोर्टीन चल रहा है, कितना चल रहा है फोर्टीन। यानी अगर मैं आपसे बोलूं कि ए बी वेक्टर का magnitude कितना है, वो कितना हो जाएगा फोर्टीन। क्लियर है क्या? लिख लो इसे। अच्छा, इस ए बी वेक्टर की direction में एक यूनिट वेक्टर क्या होगा, क्या बोला, इस ए बी वेक्टर की direction में एक यूनिट वेक्टर क्या होगा, तो वही वो चीज क्या हो जाती है ए बी कैप, क्या हो जाती है ए बी कैप। और वो कैसे निकालते हैं, दिस अपॉन दिस, तो ये आ जाएगा i cap plus two times of j cap plus three times of k cap upon कितना आ जाएगा अंडर रूट फोर्टीन। और इस तरीके से आप एक ए बी की direction में एक यूनिट वेक्टर का निर्धारण कर देंगे। लिख लें आप इसे, इसे लिख दें, इसे लिख दें। तो अच्छा मुझे ये बताओ, कभी magnitude नेगेटिव हो सकता है क्या? ये रूट वाली क्वांटिटी कभी नेगेटिव हो सकती है? नहीं। ये हाँ सबसे कम से कम जीरो हो सकती है, इससे कम तो नहीं होगी। तो अपन क्या बोलेंगे कि कभी भी magnitude लेस देन जीरो नहीं हो सकता, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि रूट की वैल्यू कभी नेगेटिव नहीं होती। हाँ ये जीरो हो सकता है। ये जीरो कब होगा? जब भाई ये तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, जीरो। क्लियर है क्या, है ना? तो ये जीरो हो सकता है पर नेगेटिव कभी नहीं होगा, ठीक है ना, लेंथ इज नेवर नेगेटिव। अच्छा इसको ऐसे भी शो कर सकते हो, सिंपल ए लिखकर, सिंपल ए लिखो, है ना, जैसे ए बी वेक्टर है, अगर आप इसको सिंपली ए बी लिखते हैं, है ना, तो ये चीज क्या हो जाएगी, इसकी लेंथ हो जाएगी। क्लियर है क्या? लिख लो इसे, इसे लिख लो। चलिए ये चीज समझ में आ गई। अच्छा मुझे ये बताओ पोजीशन वेक्टर ऑफ ए क्या होगा? क्या बोला मैंने? पीवी, पीवी ऑफ ए, भाई पॉइंट ए, बताइए जल्दी से। तो आप बोलोगे सर इसका मतलब आप ओए वेक्टर की बात कर रहे हो, ओए वेक्टर क्या हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा आपके पास I cap plus J cap plus K cap. Clear है क्या? अच्छा पीवी ऑफ बी क्या होगा? Position vector of point B, तो आप बोलोगे sir two I cap plus three J cap plus four K cap. Clear है क्या? ये चीज समझ में आ रही है। चलें आगे, आगे चलते हैं, अगली बात करते हैं कुछ टाइप्स ऑफ वेक्टर जो आपके सिलेबस में है, जो आपकी बुक्स में भी दे रखा है। आ, मैं किसकी बात कर रहा हूं? टाइप्स ऑफ वेक्टर की, ध्यान से सुनना। सबसे पहला टाइप है इसमें जीरो वेक्टर या फिर नल वेक्टर। बच्चों जीरो वेक्टर या नल वेक्टर क्या होता है? जिसका, जिसका magnitude जीरो, पहली बात तो magnitude क्या हो? जीरो, या फिर यह भी बोल सकता हूं जिसका इनिशियल और टर्मिनल पॉइंट सेम हो। अगर इनिशियल और टर्मिनल पॉइंट सेम होगा तो दोनों का सब्ट्रैक्शन जीरो हो जाएगा और उसका magnitude भी क्या आ जाएगा? जीरो। तो भाई ध्यान से देखें, a vector whose magnitude is zero यानी whose initial and terminal points are same या कोइंसाइड्स है ना, सेम हो जाए, तो भाई ये क्या हो जाएगा? नल वेक्टर या फिर इसे जीरो वेक्टर भी कहते हैं। अगर मैं बोलूं कि इसका magnitude क्या होता है ना, भाई इसको ऐसे शो करते हैं, जीरो के ऊपर एक वेक्टर और ये, इसका magnitude किसके इक्वल होता है? जीरो के इक्वल होता है। क्लियर है क्या? इसकी कोई direction नहीं होती है क्योंकि नल वेक्टर मतलब इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम है, है ना। तो भाई आप मुझे बताओ अगर ये दोनों सेम है तो ये आप किस direction में ले जाओगे? इधर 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 कहीं भी, तो इसकी कोई direction नहीं है। हाँ, पर इसका magnitude क्या है? सेम। क्लियर है क्या? आ, तो ये ऐसे ऐसे शो करते हैं क्योंकि इसका इनिशियल और फाइनल पॉइंट क्या हो जाएगा? सेम। क्लियर है क्या? तो इस तरीके से आप शो कर सकते हो। अगला यूनिट वेक्टर, मैं चाहता हूं हर एक बच्चे से इस वीडियो को जल्दी से पॉज करें और यूनिट वेक्टर का लेंथ बता दें जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में। हाँ, तो आपने यही लिखा होगा है ना भाई, अब चालू कर लेना। हाँ, आपने यही लिखा होगा यूनिट, यूनिट वेक्टर का लेंथ कितना होता है? वन। यूनिट वेक्टर का लेंथ कितना होता है? वन। तो आप बोलोगे सर एक ऐसा वेक्टर जिसका magnitude किसके इक्वल है? वन, तो वो हो जाएगा यूनिट वेक्टर। क्लियर है क्या? लिख लो, यूनिटी मतलब वन ही होता है। अगला कोइनिशियल वेक्टर, कोइनिशियल वेक्टर, दो वेक्टर कोइनिशियल हो सकते हैं, है ना, जब उनका इनिशियल पॉइंट सेम हो, मतलब एक वेक्टर ये रहा, एक वेक्टर ये रहा, है ना, ये ए पॉइंट बोल दिया, इसको मैंने बी पॉइंट बोल दिया, इसको मैंने सी पॉइंट बोल दिया, ठीक है। तो अगर ए बी वेक्टर बात कर रहा हूं और दूसरा बोल रहा हूं ए सी वेक्टर, तो इन दोनों का इनिशियल पॉइंट क्या है? ए। तो भाई ये कौन से vectors हो जाएंगे? कोइनिशियल वेक्टर। क्लियर है क्या? इस तरीके से आप कोइनिशियल वेक्टर को लिख सकते हो। अच्छा, यहां पे अगर मैं बोलूं एक यूनिट वेक्टर है तो ए कैप का magnitude is equal to one, and एक प्रॉपर्टी और आती है A cap is equal to A vector upon magnitude of A. Clear है क्या? इस तरीके से आप प्रॉपर्टी लिख सकते हैं। अगला कोलिनियर और या फिर पैरेलल वेक्टर, सुनना, कोलिनियर vectors या फिर पैरेलल vectors क्या होते हैं?
देखो ये सारी डेफिनेशंस मैं नहीं याद करने को बोलूंगा तुम्हें, मुझे भी याद नहीं है क्योंकि मैं नाम समझ के, है ना, याद नहीं है पर समझ में सारी चीजें आती है। कोलिनियर मतलब जिनकी direction सेम हो या फिर जिनकी जो direction है वो एक डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट के पैरेलल हो। मतलब पैरेलल VECTORS देखो, एक वेक्टर ये हो गया और दूसरा वेक्टर ये हो गया, है ना, ये दोनों VECTORS क्या हो गए, पैरेलल। magnitude से फर्क नहीं पड़ता है, फर्क किससे पड़ता है, इनकी लाइन ऑफ direction सेम होनी चाहिए। तो यही चीज बोल रखा है, दो या फिर इससे ज्यादा वेक्टर, है ना भाई, कोलिनियर हो सकते हैं if they are parallel to the same line irrespective of magnitude and direction. Direction या फिर magnitude से फर्क नहीं पड़ता है, किससे फर्क पड़ता है, उनकी लाइन ऑफ direction सेम होनी चाहिए। हाँ, ऐसा भी हो सकता था, ऐसा भी हो सकता था कि भाई ये, ये ऐसा हो, ऐसा हो, हाँ तो ये, ये उल्टा भी हो सकता है, पर देखो लाइन सेम है, एक, एक लाइन के पैरेलल है, है ना, एक डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट के क्या है, पैरेलल। तो अब अगर मैं तुमसे बोलूं कि एक वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये, अगर इन दोनों की direction सेम है ना बच्चों, तो यहां पे इसकी एक प्रॉपर्टी भी होती है कि आप एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के लैम्डा टाइम्स लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो, A vector is equal to lambda times of B vector. ये किसकी प्रॉपर्टी होती है, याद रखना, ये किसके लिए होती है, कोलिनियर या फिर पैरेलल VECTORS के लिए, कि एक वेक्टर लैम्डा टाइम्स ऑफ दूसरा वेक्टर हो सकता है। लैम्डा एक स्केलर क्वांटिटी है ना, लैम्डा जीरो वन माइनस वन कुछ भी हो सकता है। क्लियर है क्या? जीरो तो मत करना, नहीं तो ए वेक्टर ही जीरो हो जाएगा। जीरो के अलावा पॉजिटिव या फिर नेगेटिव वैल्यूज आप ले सकते हैं। अगला इक्वल VECTORS. अब बात आती है सर ये इक्वल VECTORS क्या होते हैं, सुनना बच्चों, जिनकी direction भी सेम हो, magnitude भी सेम हो। मतलब आ, मैं अगर बोलना चाहूं दो VECTORS इक्वल कब होंगे, तो, तो दो VECTORS इक्वल तब होंगे, मानो ये पहला वेक्टर है, ये मेरे पास क्या है, पहला, पहला वेक्टर ए और ये है बी। क्लियर है क्या? इसको बोल दिया x one i cap plus y one j cap plus z one k cap. Clear है क्या? और दूसरी बात मैंने क्या बोल दी, x two i cap plus y two j cap plus z two k cap, है ना भाई। अब ये दोनों इक्वल है, ये दोनों क्या है, इक्वल। अब ये इक्वल तभी हो सकते हैं जब, जब इनका एक्स कंपोनेंट भी इक्वल हो, वाई कंपोनेंट भी इक्वल हो और जेड कंपोनेंट भी क्या हो, इक्वल। यानी अगर मैं बोलना चाहूं if A vector is equal to B vector, then, then x one is equal to x two, y one is equal to y two and z one is equal to क्या हो जाएगा, जेड टू। बस यही काम करना है आपको, इन दोनों को इक्वल, इन दोनों को इक्वल और इन दोनों को इक्वल कीजिए, आपके पास दोनों VECTORS क्या हो जाएंगे, इक्वल। इसके लिए क्या होता है, इसके लिए अगर मैं बोलूं कि दो VECTORS पैरेलल है या कोलिनियर है, तो ए वेक्टर को आप lambda times of B vector लिख सकते हैं। अच्छा, अगर इसके सवाल बनेंगे कि भाई आ, आप उसकी वैल्यू बता दो या ये कर दो, तो देखो अगर ए वेक्टर अभी मैंने इसमें ये मान लिया, इसमें ये मान लिया, तो इसमें भी प्रॉपर्टी बन सकती है। कैसे, ध्यान से सुनना। इसमें यह होता है बच्चों कि x one upon x two जो होता है वो किसके इक्वल हो जाता है, y1 upon y2 और is equal to z1 upon z2। मतलब इसके जो कंपोनेंट्स होते हैं ना वो प्रोपोर्शनल होते हैं। तो x1 upon x2 is equal to y1 upon y2 is equal to z1 upon z2। और इस तरीके से आप क्या बोल देंगे, अगर, अगर ये प्रॉपर्टी फॉलो हो रही है तो ये दोनों vectors क्या हो जाएंगे, पैरेलल। और अगर x1 और x2 बराबर है, y1 और y2 बराबर है और z1 और z2 बराबर है, तो ये vectors क्या हो जाएंगे आपके पास, इक्वल vectors हो जाएंगे। क्लियर है क्या? लिख लो इसे। इसके सवाल अभी अपन करेंगे, मैं सिर्फ आपको डेफिनेशन से एक बार समझा देता हूं। नेगेटिव ऑफ अ वेक्टर, किसी भी वेक्टर का नेगेटिव तो उसके आगे माइनस लगा दो, है ना। तो इसकी direction अगर ऐसी है तो उसमें क्या हो जाएगी, ऐसी। क्लियर है क्या? तो अगर मैं बोलता हूं ए, ए बी वेक्टर है, कौन सा वेक्टर है, ए बी, तो इसका रिवर्स क्या होगा, बी ए वेक्टर, है ना, या फिर minus A B, minus A B और माइनस ए बी की जगह बी ए बी लिखोगे तो वो भी सही है, ठीक है ना। अभी direction ये है तो इसका नेगेटिव की direction ऐसी हो जाएगी, बस सिंपली ये बात है। अगला कोप्लेनर vectors, देखो तीन या इससे ज्यादा vectors कोप्लेनर तब होंगे अगर वो एक सेम प्लेन में हो। अभी इसके अपन बहुत डीप में बात करेंगे, अभी सिर्फ मैं इतना सा बता देता हूं कि अगर वो तीनों वेक्टर सेम प्लेन में है, है ना, जैसे ये वेक्टर है, ये प्लेन हो गया आपके पास, ये एक वेक्टर हो गया, ये दूसरा वेक्टर हो गया, ये तीसरा वेक्टर हो गया, ये तीनों vectors क्या हो जाएंगे, कोप्लेनर। ये कैसे निकालते हैं, उनका पता कैसे करता है, वो मैं बाद में बात करूंगा इसकी, ठीक है, आगे, पर अभी ये चीज तुम्हें समझ में आ जानी चाहिए, तो इसको लिख लो आप सब लोग। अब एक सवाल आपके लिए है, ठीक है, ये सवाल आपके NCERT का है, आ, इसके लिए तो पहले आप इन डेफिनेशंस को समझ लें और फिर इस सवाल को चालू करें। करें, कर लिया भाई। देखें इस सवाल को अपन कैसे सोच रहे हैं, ठीक है, देखो ध्यान से सुनना। अगर मैं बात करता हूं, एक पैरेललोग्राम है एबीसीडी, ठीक है, पैरेललोग्राम, अ, साइड्स पैरेलल होती है और अपोजिट साइड जो होती है ना वो इक्वल होती है। तो भाई एबीसीडी जो है वो अगर पैरेललोग्राम है तो अगर मैं आपसे बोलूं इसका magnitude और इसका magnitude क्या होगा, सेम, और इसका और इसका magnitude क्या होगा, सेम होगा, और एबी किसके पैरेलल होगा, डीसी के। क्लियर है क्या? और एडी किसके पैरेलल होगा, बीसी के। चलिए पहली बात तो ये समझ में आ गई। इसने बोला है कौन कौन से vectors इक्वल होंगे, है ना, तो भाई ध्यान से सुनना, ये और ये इक्वल होंगे, मतलब अगर मैं बोलूं तो डीसी वेक्टर जो है वो किसके इक्वल होगा, बीए या फिर एबी। तो डीसी है तो यहां से क्या बोल देंगे, एबी। क्लियर है क्या? तो डीसी वेक्टर क्या था, ए वेक्टर, तो यहां पे लिख देते हैं A vector is equal to, देखो अगर मैं बात कर रहा हूं बीए वेक्टर की, वो सी वेक्टर है, तो एबी क्या माइनस सी वेक्टर हो जाएगा, तो यहां से आप क्या बोल देंगे, माइनस सी वेक्टर। क्लियर है? सिमिलरली देखो डीए वेक्टर और सीबी वेक्टर इक्वल है और दोनों की direction भी सेम है, तो भाई यहां से आप क्या बोल देंगे, डी वेक्टर जो है वो किसके बराबर होगा, बी वेक्टर के, है ना। भाई ये अल्फा है, अल्फा है, या फिर इसको पी बोल दो, सबसे बढ़िया, कंफ्यूजन ही खत्म हो जाएगा। अगला तो इक्वल कौन कौन हो जाएगा, बी और डी इक्वल हो जाएंगे, है ना, या फिर ए माइनस सी के बराबर हो जाएगा, पर इक्वल कौन कौन है, बी और डी। अगला collinear but not equal, collinear मतलब पैरेलल VECTORS पर इक्वल नहीं होने चाहिए, तो इक्वल नहीं है तो भाई ए और सी क्या हो जाएंगे, कोलिनियर VECTORS हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों इक्वल तो नहीं है, है ना, दोनों एक दूसरे के नेगेटिव टाइम्स है। अगला को इनिशियल VECTORS मतलब जो सेम पॉइंट से स्टार्ट हो रहे हो। अब ध्यान से देखना, यहां पे ये डी, तो भाई ए वेक्टर और D vector same initial point है, है ना, और तो ये हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। अच्छा यहां पे पी वेक्टर और बी वेक्टर भी को इनिशियल है, है ना, ये भी को इनिशियल है। चलिए तो यहां से अपन ने देख लिया को इनिशियल VECTORS कौन कौन से हो गए, तो यहां ये चीज समझ में आई आप लोगों को, क्लियर है ये चीज। चलिए आगे बात करते हैं अगला पोजीशन वेक्टर। पोजीशन वेक्टर मैं पहले ही बता चुका हूं, है ना, पोजीशन वेक्टर किसी भी पॉइंट का कैसे निकाला जाता है भाई, अ, जैसे ए वेक्टर का निकालना है तो, अ, ए माइनस ओ, क्लियर है क्या? तो यहां से जैसे मैं एक लिखवा देता हूं, है ना भाई, ताकि आप लोगों को क्या रहे, कंफ्यूजन नहीं रहे। जैसे ए है, इसको मैंने लिख दिया two, uh, three comma four comma five, तो भाई ये ओ है, तो भाई ए का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, three I plus four J plus five के, है ना। तो ओ ए वेक्टर क्या हो जाएगा, वो सिंपली आप बोल देंगे ए वेक्टर, अगर मैं इसको बोल देता हूं ये ए वेक्टर है, तो यहां से आप बोल देंगे three I plus four J plus five K. इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं किसी का भी position vector with respect to O. आगे बात करते हैं दो वेक्टर का एडिशन, जो अपन पहले भी पढ़ते आ रहे हैं, ध्यान से सुनना, इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। यहां पे आप कुछ मत करना, ये एक वेक्टर हो गया, है ना, ये दूसरा वेक्टर हो गया, जहां पे ये खत्म हो रहा है वहीं से ये दूसरा चालू हो रहा है, तो भाई इन दोनों का रिजल्टेंट वो क्या हो जाएगा यहां पे, ठीक है। इसको मैंने बोल दिया ए वेक्टर, इसको मैंने बोल दिया बी वेक्टर, तो ये क्या हो जाएगा सी वेक्टर। तो यहां से आप क्या बोल देंगे, सी वेक्टर जो होगा वो किसके बराबर होगा, A vector plus B vector, और यही चीज एडिशन ऑफ वेक्टर होती है। मतलब ये यहां से यहां तक चला, जहां ये खत्म हुआ वहीं से ये चालू किए, तो भाई आपका रिजल्टेंट कहां से, यहां से आप डायरेक्ट कहां पहुंच जाओगे, यहां पे, है ना भाई, यहां से यहां, यहां से यहां, तो यहां से यहां तक ये इसका रिजल्टेंट हो जाएगा, और सी वेक्टर किसके इक्वल हो जाएगा, A vector plus B vector के। चलिए आगे बात करते हैं ट्रायंगल, ट्रायंगुलर लॉ, जो अपन ने पहले ही डिस्कस कर लिया, ये है ना ट्रायंगुलर लॉ ही होता है। अब, अब यहां पे ध्यान से सुनना, ये ट्रायंगुलर लॉ पढ़ाने से पहले भाई ये तो मैंने तुम्हें सिखा दिया, पर अब दो VECTORS मुझे दे रखे, ए वेक्टर इसको मैंने बोल दिया X one I cap plus X two, Y one, Y one J cap plus Z one K cap. Similarly मैंने बोल दिया भाई बी वेक्टर क्या है मेरे पास, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap. मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है A vector plus B vector, ये किसके इक्वल होगा, तो दोनों का एडिशन कैसे होगा भाई, इनका आ, ये वाला कंपोनेंट अलग से ऐड कर लो, इसको अलग कर लो, इसको अलग कर लो, तो ये क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास x one plus x two times of i cap plus y one plus y two times of j cap plus z one plus z two times of k cap. ये क्या हो जाएगा इसका एडिशन। और सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं a vector minus b vector क्या होगा, तो आप बोल देंगे sir x one minus x two i cap plus y one minus y two j cap plus z one minus z two k cap, है ना भाई। ये चीजें आपने थोड़ी बहुत फिजिक्स में देखी होगी, नहीं तो अभी आप सीख लें, ठीक है। इस तरीके से आप दो VECTORS को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ट्रायंगुलर लॉ यही चीज थी, ठीक है, ये ट्रायंगुलर लॉ ही होता है। अब, अब यहां पे ध्यान से सुनना, मैंने बोला ये ए है, ये वाला पॉइंट कौन सा है, बी है, और ये वाला पॉइंट है सी। तो अब यहां से आप क्या बोलेंगे सर, ए बी वेक्टर, सुनना ध्यान से, A B vector plus plus B C vector plus B C vector is equal to क्या हो जाएगा, ए सी वेक्टर। क्या ये बात सही लिखी है क्या, है ना भाई। A B vector plus B C vector is equal to क्या हो जाएगा, ए सी वेक्टर, ठीक है। अच्छा, अब इसको मुझे अगर, अ, ध्यान से सुनना, ये चीज तो अभी अपन ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। अ, अगर ट्रायंगुलर लॉ के अलावा एक और लॉ जो होता है पैरेललोग्राम लॉ, वो इसी से बनता है, वो इसी से बनता है, आपको और उसमें कुछ याद करने की जरूरत नहीं, वो अभी अपन डिस्कस कर लेंगे। पर ये वाली लॉ तुम्हें समझ में आई, ट्रायंगुलर लॉ क्लियर है। तो ये चीज मुझे लगता है जो सवाल जो बनेगा वो ये वाला ही बन सकता है। देखें कुछ प्रॉपर्टीज होती है। अच्छा मुझे ये बताओ, अगर ए में बी वेक्टर को ऐड करोगे या फिर बी में ए को ऐड करोगे, क्या ये दोनों इक्वल आएंगे क्या? ऑब्वियस सी बात है। कैसे इक्वल आएंगे तो ध्यान से सुनो। देखो ए प्लस बी तो ये है, अगर बी प्लस ए करोगे तो यहां पे x one plus x two की जगह क्या आ जाएगा, x two plus x one. अरे होती तो सेम ही बात है ना, तो इसका मतलब ये चीज सही है क्या कि अगर दो VECTORS है तो A vector plus B vector is equal to क्या हो जाता है, B vector plus A vector. ये कम्यूटेटिव लॉ होता है। ऐसे ही एक और लॉ होता है which is A plus B plus C, है ना। इसको याद कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना। ए प्लस बी और plus C is equal to A plus B plus C, है ना भाई। क्या करो, देखो ब्रैकेट को पहले सॉल्व करते हैं, तो भाई ए प्लस बी को ऐड करके उसको सी में ऐड करो या फिर ए को ऐड करो बी प्लस सी में, ये दोनों क्या होते हैं, सेम आंसर देते हैं। तो यहां से आप बोल सकते हैं ये वाली प्रॉपर्टी भी फॉलो हो जाएगी। अब ये सवाल आपके लिए एक बेहतरीन आपके NCERT का सवाल है, ध्यान से सुनना। ये बोलता है भाई एक ट्रायंगुलर है, ये ट्रायंगल है, एबीसी उसके वर्टेक्स है। यहां मैंने एक आपके लिए ट्रायंगल बना दिया है ना, ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये क्या हो गया आपके पास सी, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, A B plus B C plus A C किसके बराबर होगा। अब देखो ऐसे टाइप के सवाल करने में मैं तुम्हें क्या बोलूंगा, हमेशा याद रखना अगर कुछ भी नहीं दे रखा तो पॉइंट के पोजीशन वेक्टर अज्यूम कर लो, ठीक है। जैसे इसका, इसका पोजीशन वेक्टर मैंने अज्यूम कर लिया ए वेक्टर, है ना। देखो ये, ये इस direction को मैंने ए नहीं बोला, इस पॉइंट के वेक्टर को मैंने पोजीशन वेक्टर बोला है। इसका पोजीशन वेक्टर हो गया बी और इसका पोजीशन वेक्टर क्या हो गया सी।
अगर मैं तुमसे पूछना चाहूंगा कि सर ए बी वेक्टर क्या होगा, कौन से वेक्टर की मैं बात कर रहा हूं, ए बी वेक्टर। तो ए बी वेक्टर कैसे लिखते हैं, position vector of B minus position vector of A, यानी यहां से कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा B vector minus A vector. अच्छा अगला बता दो भाई बी सी है ना भाई, और क्या बोला है बी सी, तो बी सी क्या होगा आपके पास, ये हो जाएगा सी माइनस बी। और अगर मैं आपसे बोलूंगा ए सी क्या होगा, तो सी ए पूछा है, सी ए लिख लो, सी ए, सी ए मतलब ए माइनस कितना हो जाएगा सी। क्या इन तीनों को ऐड कर सकते हो तुम लोग? और जैसे ही ऐड करोगे मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो इसका आंसर किसके इक्वल आएगा। मैं वेट करूंगा कमेंट बॉक्स में, देखते हैं कितने बच्चे इसको ऐड करके बता पाते हैं इसका आंसर किसके इक्वल आ रहा है। तो इसका जो आंसर होगा वो आपका फाइनल आंसर जो कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाएगा। इतना तो मुझे उम्मीद है तुम लोग सही कर लोगे। क्लियर है क्या? अगला parallelogram law of vector addition है ना भाई, पैरेललोग्राम लॉ से भी आप vectors को ऐड कर सकते हैं। अब ये क्या लॉ है, ध्यान से सुनना। मैंने क्या बोला, पैरेललोग्राम है ना, जैसे मानो आपको पैरेललोग्राम की दो साइड्स के अलोंग वेक्टर दे रखे हैं, ये एक और ये दूसरा वेक्टर हो गया, ठीक है। देखो अपन जो vectors की बात करते हैं वो होते हैं फ्री vectors, उसको एक पोजीशन से उठा के दूसरे पोजीशन पे रख सकते हो। ये ए वेक्टर हो गया और ये कौन सा वेक्टर हो गया, बी, ठीक है। ध्यान से सुनना, इसको मैंने क्या किया, यहां से उठा के यहां रख दिया, direction सेम है, magnitude सेम है, पर एक जगह से उठा के कहां रख दिया, दूसरा। अब अपन ने एडिशन पढ़ा था, कौन सा वाला, ट्रायंगल वाला। तो यहां से आप देखें अगर ये बी है तो ये भी क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। तो ये ए वेक्टर, ये बी वेक्टर, तो इसके डायगोनल के अलोंग अगर मैं सी वेक्टर बोल देता हूं तो यहां से सी वेक्टर क्या ए प्लस बी वेक्टर हो जाएगा। तो ये वाला लॉ क्या बोल देगा आपको, ये वाला लॉ है ना, इसको भी ऐड कर दो, ये यहां पे लगा दो। तो आप क्या बोलेंगे, अगर, अगर दो साइड्स के अलोंग मेरे vectors हैं, ये वाली साइड है ना, और दोनों साइड जो है वो कंसेक्यूटिव होनी चाहिए। जैसे ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो इसका जो डायगोनल है वो इन दोनों का एडिशन होगा और वो किसके इक्वल हो जाएगा, सी वेक्टर। तो सी क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। क्लियर है क्या? ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है, तो सी वेक्टर किसके इक्वल आ गया, A vector plus B vector. ये हो गया पैरेललोग्राम लॉ। याद करने की जरूरत पड़ रही है क्या? नहीं ना। तो यही चीज मैं तुम्हें समझा रहा था कि हर चीज, अब इसके सवाल देखना, ये तो अपन जो पढ़ रहे हैं ये थोड़ी थ्योरी है, है ना, आ, इसके सवाल बहुत अलग टाइप के होते हैं, जब आप करोगे तो ये बहुत आसान होते हैं, इतने कोई मुश्किल नहीं होते। अगला, multiplication of a vector by scalar. किसी वेक्टर को आप, आप अगर स्केलर से मल्टीप्लाई करें तो कैसे आंसर निकाला जाता है, अपन उसकी बात करेंगे। ध्यान से सुनना। जैसे मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि मेरे पास एक वेक्टर है A vector which is equals to I plus two J cap plus three K cap. अब मैं क्या करना चाहता हूं, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करना चाहता हूं, तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई किया, five A vector is equal to, तो हर एक कोफिशिएंट्स को आप फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा five I cap plus ten J cap plus fifteen K cap. क्या ये बात सब समझ पा रहे हैं? तो यहां से ये चीज बन जाएगी। और अगर आप इसके magnitude की बात करें तो आप बोलेंगे कि अगर sir k times of A vector का magnitude निकालना चाहता हूं तो इस के को मैं क्या कर सकता हूं, बाहर निकाल सकता हूं और बोल दूंगा कि ये आ जाएगा Mod of A, इस तरीके से। क्लियर है क्या? तो आप magnitude को बाहर निकाल सकते हो इजीली। इसको प्रूव करना है, बहुत आसानी से आप प्रूव कर सकते हो। अगर इसका magnitude निकाल दो, इसका निकाल दो, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से आप इस चीज को कॉमन निकाल सकते हैं। क्या ये बात समझ में आई क्या आपको? चलें आगे, आगे चलें। अगला, अब देखें भाई, अगर कोई भी वैल्यू है लैम्डा, तो आप बोलेंगे कि lambda A vector is always collinear. Lambda से क्या फर्क पड़ता है उसके magnitude के ऊपर, कि भाई वो लेंथ जो है वो ज्यादा और कम हो जाती है, पर direction के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे ये वाला देखें भाई, ये इसकी direction और इसकी direction सेम है, है ना भाई। अब इसमें फर्क क्या हुआ, अगर ये ऐसा है तो ये वाला वेक्टर क्या हो जाएगा इसका फाइव टाइम्स, बस इतना सा अंतर होगा और कोई अंतर नहीं होगा। हाँ ये कोलिनियर है क्या? बिल्कुल कोलिनियर है। ये पैरेलल है क्या? ये बिल्कुल पैरेलल vectors है। क्या ये बात समझ पा रहे हो? अगला कि भाई अगर मैं बोलता हूं ए को मैं माइनस ए में ऐड करूं तो क्या वो नल वेक्टर आ जाएगा? बिल्कुल सही बात है, ए को माइनस ए में ऐड करने पे क्या आ जाएगा? Null vector. अगला, अगर लैम्डा का value one upon magnitude A है ना, तो भाई लैम्डा ए किसके इक्वल हो जाएगा? वन। ये ऑब्वियस सी बात है, लैम इसको रख दो, इसमें कट कुटा के आंसर कितना आ जाएगा? वन। अगला, अगर के को मैं नल वेक्टर में मल्टीप्लाई करूं वो एक नल वेक्टर आएगा, ये तो इजी इजी चीज है। अगला, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, ठीक है, कुछ प्रॉपर्टीज की अपन बात कर लेते हैं। पहली प्रॉपर्टी ध्यान से सुनना, अगर कोई वेक्टर है ए वेक्टर, उसको मैं टू से भी मल्टीप्लाई कर रहा हूं, उसको मैं थ्री से भी मल्टीप्लाई कर रहा हूं और फिर ऐड कर रहा हूं, तो भाई एक काम करो ना, अलग अलग क्यों करो, टू प्लस थ्री यानी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। यही चीज ये बोलता है कि भाई के से भी मल्टीप्लाई कर रहे हो, एम से भी मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो अलग अलग क्यों कर रहे हो, के प्लस एम से कर दो। यही चीज इसने बोली हुई है। अगला, के को अगर ए प्लस बी में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो अलग अलग करो या फिर एक साथ करो, तो भाई इसमें क्या हो जाएगा, के ए प्लस कितना हो जाएगा, k times of B vector. और अगला, के को एम ए वेक्टर में मल्टीप्लाई किया, वो के एम ए वेक्टर के इक्वल आ जाएगा। ये कुछ बेसिक सी चीजें थी। अगला, कंपोनेंट ऑफ वेक्टर की अगर मैं बात करूं, है ना, देखो ये चीजें अपन पहले कर चुके हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा स्पीड में मैं चाहता हूं मैं सवाल ज्यादा से ज्यादा करवा सकूं, ठीक है, इसलिए अपन थोड़ी आगे बात करते हैं। देखो ध्यान से सुनना, कंपोनेंट ऑफ ए वेक्टर, अगर मैं बात करूं कोई वेक्टर है उसके कंपोनेंट कैसे निकालते हैं, तो उसका आई के अलोंग कंपोनेंट कैसे निकालेंगे, जैसे ये एक्स आई कैप है प्लस वाई जे कैप है प्लस जेड के कैप है, तो आप क्या बोलेंगे, एक्स के अलोंग वाई के अलोंग जेड, ये चीज सेम चीज है। जैसे एक, एक सवाल के थ्रू अगर मैं तुम्हें समझाना चाहूंगी, अब ये दोनों इक्वल है, अब दो vectors इक्वल कब होंगे, जब उनके कंपोनेंट्स भी क्या होंगे, सेम होंगे। तो आप क्या बोलेंगे, ए और बी vectors इक्वल कब हो सकते हैं, जब इसका आई वाला कंपोनेंट इसके कंपोनेंट के क्या हो, इक्वल हो। तो आप बोलेंगे सर यहां से x is equal to कितना आ जाएगा, टू। अगला, अगला भाई ये दो जो है वो किसके इक्वल आ जाएगा, y, two is equal to y, और फिर क्या बोल देंगे z is equal to कितना आ जाएगा, वन। और इस तरीके से अगर दो VECTORS इक्वल हैं तो आप x y z की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्या ये बात समझ में? इस तरीके के सवाल दो नंबर में आया तो तुम कर पाओगे इजीली। चलें आगे, आगे चलें। एक सवाल मैं अपनी तरफ से देता हूं। चलिए ये तो हो गया आसान सवाल, ठीक है। अगला सवाल है, if a vector is equals to x plus two y, x plus two y i cap plus plus three j cap plus four k cap, ठीक है। अगला, और b vector आपको दे रखा है, b vector three i cap plus plus three j cap plus two times of x plus y k cap, ऐसा दे रखा है, ठीक है, ऐसा कुछ दे रखा है। आपको किसका वैल्यू निकालना है, आपको निकालना है find, find x and y। भाई x और y बता दो। अगर, अगर if, if a vector is equal to क्या है, b vector, अगर दोनों वेक्टर इक्वल हैं तो x और y का वैल्यू मुझे बता दो। जल्दी से करो, जल्दी से इसे करें। कैसे करेंगे, कैसे सोचेंगे, तो आप यही बोलोगे सर अगर दोनों इक्वल हैं तो भाई इनका आई वाला component which is equal to x plus two y is equal to कितना हो जाएगा, थ्री। अगला भाई तीन तो तीन के बराबर होता ही है। अगला चार जो है वो टू टाइम्स ऑफ कितना हो जाएगा, x plus y, ये इससे कैंसिल हो गया टू टाइम्स, यानी x प्लस वाई किसके इक्वल आ गया, टू। अब मैं गुजारिश करता हूं हर एक बच्चे से इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करें, सब्ट्रैक्ट करके x और y का वैल्यू मुझे बता दे, कर लोगे। अगला, find the unit vector in the direction of this. अब ये सारे सवाल बहुत आसान लगने वाले हैं। देखो इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर, तो क्या करोगे, इसका magnitude निकाल दो। इसका magnitude कितना हो जाएगा, a is equal to under root भाई इसका टू का स्क्वायर प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस वन का whole square which is equal to four plus nine plus one, और ये रूट फोर्टीन आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? पर अब इसकी direction में यूनिट वेक्टर निकालने के लिए आप क्या करेंगे, ए कैप बोल देंगे, a vector upon magnitude of a। तो भाई ये क्या आ जाएगा, two i plus three j upon under root times of fourteen, और ये क्या आ जाएगा, यूनिट वेक्टर। अब देखो इसमें एक और सवाल बोल सकता था, इसकी direction में एक ऐसा वेक्टर बताओ जिसका magnitude दस है, तो क्या करोगे, ये निकाल ही दिया, इसका magnitude कितना है वन, मुझे कौन सा जिसका magnitude दस हो तो इसको किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, टेन से। जैसे एक सवाल अगर तुमने बोला लो ये रहा करो, क्या बोल रहा है, find a vector in the direction of this which have magnitude is equal to 7। क्या करोगे, सबसे पहले इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर को लिख दोगे। लिखो भाई जल्दी से लिखो। तो आप बोलोगे sir A cap, A cap किसके इक्वल होगा, A vector upon magnitude of A. अगर आप magnitude ऑफ ए की बात करेंगे, ये हो जाएगा अंडर रूट 1 का होल स्क्वायर प्लस माइनस टू का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा एक प्लस चार विच इज इक्वल टू पांच, ये आ जाएगा I minus two J upon under root five. अब मुझे कौन सा वेक्टर निकालना है जिसका magnitude क्या है 7, और अगर मैं इसका magnitude 7 करना चाहता हूं, इससे किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा, 7 से, तो ये आसान हुआ या नहीं हुआ। तो आप क्या बोल देंगे, seven A cap is equal to seven upon under root five, और यहां पे आ जाएगा आई माइनस टू जे, और इस तरीके से आप बिल्कुल लिख सकते हो। क्या ये बात समझ में आ रही है? लिख लो इसे, लिख लो जल्दी से। चले चले आगे, इस सवाल को करें भाई। ये क्या बोलता है, find a unit vector in the direction of A vector and B vector. तो सबसे पहले इन दोनों के सम के direction में निकालना है, तो मैं क्या इन दोनों का सम निकाल लूं क्या? तो यानी मैं किसकी बात कर रहा हूं, A vector plus B vector की। अच्छा मुझे A vector plus B vector बता सकते हो क्या होगा? आप दोनों को ऐड कर दें भाई, ये बन जाएगा आपके पास फोर आई कैप और साथ में प्लस थ्री जे कैप और minus minus two K cap. Clear है क्या? अब इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, इसको डिवाइड कर दूंगा इसके magnitude से। इसको मैं पी वेक्टर बोल देता हूं, तो यार इसकी direction में P cap is equal to हो जाएगा P vector upon magnitude of P। तो लिख लें भाई, ये हो जाएगा four I cap plus three J cap minus two K cap upon under root, ये हो जाएगा 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस माइनस टू का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा four I plus three J minus two K upon सोलह चार बीस और ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। सही है ना? चले आगे, आगे चले, आगे बात करते हैं अगले सवाल की। Find the value of A for which this and this are collinear. अब सुनना, मैंने क्या बोला, मेरे पास दो वेक्टर है और ये कोलिनियर है। जैसे A vector which is equal to x one I cap plus y one J cap plus z one K cap, and B vector है, B vector is equal to x two I cap plus y two y two J cap, है ना भाई, वाई टू कितना है, y two J cap plus z two K cap, ठीक है ना। और ये दोनों क्या है, कोलिनियर, कोलिनियर या फिर पैरेलल भी दे सकता था। तो आप क्या बोलेंगे sir, A vector is equal to क्या होगा, lambda times of B vector. और इसको जब अपन सॉल्व करते हैं तो इनके जो कंपोनेंट्स होते हैं वो प्रोपोर्शनल आते हैं। तो यहां से आप क्या बोलेंगे sir, x one upon x two is equal to हो जाएगा y one upon y two is equal to z one upon z two. चलिए ये प्रॉपर्टी लगाएं, देखते हैं भाई यहां से ये क्या है, टू माइनस थ्री और फोर, और वो क्या है भाई, ए सिक्स और माइनस एट। चलिए इसको देखते हैं। तो यहां से आप बोलेंगे इसको इधर किया 12 is equal to minus three A, तो ए का वैल्यू यहां से कितना आ गया, माइनस फोर। अब आप बोलेंगे सर इससे माइनस फोर आया, इससे कितना आएगा, तो इससे भी निकाल लो, इससे भी कितना आएगा भाई देख लें, two upon A is equal to minus four upon eight. तो भाई इसको इधर लाए, sixteen is equal to minus four A, तो यहां से भी ए कितना आ गया, माइनस फोर, और दोनों को सॉल्व करोगे वो सेम ही आएगा। क्लियर है क्या? तो इस तरीके से आप ए का वैल्यू निकाल सकते थे। समझ में आ रही है? दो नंबर में ये सवाल बनने के पूरे चांसेस हैं। आगे चलते हैं, direction cosines and direction ratios, ध्यान से सुनना भाई। ये मैंने क्या बोला, ये मेरे पास ये एक्स एक्सिस बोल दिया, इसको वाई एक्सिस बोल दिया और इसको मैंने जेड एक्सिस बोल दिया। अब कोई लाइन है, ये है मेरे पास एक लाइन, ये लाइन है, ध्यान से सुनना, ये लाइन है, ठीक है, ये लाइन हो गई, ठीक है, और ये एक्स एक्सिस के साथ अल्फा एंगल बना रही है। एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, अल्फा। वाई एक्सिस के साथ ये बीटा एंगल बना रही है और जेड एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रही है, गामा, ठीक है। जेड एक्सिस के साथ अगर अपन ने बोल दिया ये कितना एंगल बना रही है, गामा। अब मैंने क्या बोला, सुनना ध्यान से, मैंने बोला अगर, अगर ये लाइन मैं बोल देता हूं, ये लाइन मैंने बोल दिया, ये लाइन ऐसी है, आपने बोल दिया x times of I cap plus y times of j cap plus z times of k cap. सुनना ध्यान से सुनना, अगर मैं बोलता हूं ये ऐसा है तो direction कोसाइंस कैसे निकालते हैं, पहले अपन उसकी बात करते हैं। direction कोसाइंस कैसे डिनोट करते हैं, सबसे पहले direction कोसाइन डिनोट करते हैं बच्चों एल, एम और एन से। किससे डिनोट करते हैं, एल, एम और एन से। और एल किसके इक्वल होता है बच्चों, अगर ये एंगल अल्फा है तो ये हो जाता है कॉस अल्फा, ये हो जाता है कॉस बीटा, और ये आपके पास कितना आ जाता है कॉस गामा, ठीक है। अल्फा बीटा गामा एंगल्स अपन ने डिफाइन कर ही दिए। तो एल क्या हो गया cos alpha, M cos beta और एन क्या हो गया कॉस गामा। अब बात आती है सर मुझे तो लाइन दे रखी है, इसके direction कोसाइन कैसे निकालूं, तो उसके direction कोसाइन निकालने के लिए क्या करो, इसके magnitude से डिवाइड करो, है ना। इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर लिख दो, तो भाई कैसे लिखोगे भाई बताओ। इसकी direction में यूनिट वेक्टर अपन ने बोल दिया, इसकी direction में x i cap plus y j cap plus z k cap upon under root कितना हो गया x square plus y square plus z square, कितना हो गया दिस, ठीक है। अब बच्चों जो एल होगा ना, एल किसके इक्वल होगा, एल हो जाएगा एक्स अपॉन अंडर रूट कितना हो जाएगा x square plus y square plus z square. Similarly m कितना हो जाएगा, इसका वाई वाला कंपोनेंट ये बन जाएगा Y upon under root कितना हो जाएगा, x square plus y square plus z square. और एन क्या हो जाएगा बच्चों, ये अब आप लिख सकते हो z upon under root x square plus y square plus कितना हो जाएगा z square. इस तरीके से आप L M N which is direction cosine आप किसी भी लाइन का निकाल सकते हो। अब आप बोलोगे सर अगर direction कोसाइन ऐसे निकालने थे तो ये एक्स वाई जेड क्या था, ये था direction रेशियोज। समझ में आया? और direction रेशियोज अगर मैं ए बी सी बोल देता हूं तो यहां से ए कितना हो जाएगा एक्स और बी कितना हो जाएगा वाई और सी कितना हो जाएगा जेड। तो भाई ये तो क्या हो जाते हैं इसके direction रेशियोज, है ना। अब direction रेशियो और direction कोसाइन में एक सिमिलरिटी होती है, ये इसके लैम्डा टाइम्स होते हैं, बस ये अभी अपन आगे बात कर लेंगे। पर किसी भी लाइन के direction कोसाइंस तुम्हें निकालने आए क्या, है ना। और अगर एंगल अल्फा बीटा गामा दे रखा हो उससे भी तुम निकाल सकते हो। एक और चीज बताऊं, अगर, अगर तुम यहां से एल स्क्वायर क्या निकालो भाई, L square plus M square plus N square निकाल के देखो भाई, एल स्क्वायर कितना हो जाएगा, x square upon this, M square y square upon this, N square z square upon this, और इन तीनों को ऐड किया तो ऊपर कितना आ गया, देखो डिनोमिनेटर में तो सेम है, ऊपर कितना आ जाएगा x square plus y square plus z square which is equal to, क्या ये बात समझ में आ रही है? क्योंकि ऊपर नीचे सेम है, कैंसिल होकर कितना आ जाएगा वन। तो ये एक प्रॉपर्टी भी होती है, अगर अल्फा बीटा गामा एंगल से जो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के साथ आपकी लाइन बना रही है तो L square plus M square plus N square, या फिर cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma का वैल्यू किसके इक्वल आता है, वन के। क्या ये बात समझ में आ रही है? और अगर ये समझ में आ रही है तो write the direction cosines of this and direction ratios. तो इसके direction रेशियोज क्या हो जाएंगे, आप बोलेंगे सर वन, वन और माइनस टू, ये तो क्या हो गए इसके direction रेशियोज, ठीक है। अब इसके direction कोसाइन निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इसके magnitude से इसको डिवाइड कर देंगे। इसका magnitude कितना है, रूट सिक्स, तो भाई यहां से direction कोसाइंस क्या आ जाएंगे one upon under root six, ये हो जाएगा one upon under root six और ये हो जाएगा minus two upon root six. इस तरीके से आप इसको निकाल लेंगे। क्लियर है क्या? तो ये direction कोसाइंस और ये direction रेशियो, ये दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल है। अगर इसको इसमें डिवाइड करोगे, इसको इसमें डिवाइड और इसको इसमें डिवाइड, सेम आएगा। क्लियर है क्या? चले, अ vector magnitude दे रखा है and making angle pi by four with this, this and acute angle theta with z axis. तो चलिए वेक्टर निकालते हैं, ध्यान से सुनना। इस एक बार मैं चाहता हूं आप इसको ट्राई करें, करें भाई इसको ट्राई करें, जल्दी से ट्राई करें। करा ट्राई? हाँ भाई, क्या किया देखें, आपको एंगल दे रखा है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के साथ, जेड एक्सिस के साथ नहीं दे रखा। तो अब ध्यान से सुनना, अगर मैंने बोला ये वाला एंगल क्या अल्फा का वैल्यू पाई बाय फोर हो जाएगा, सिमिलरली बीटा का value pi by two and gamma का वैल्यू क्या थीटा दे रखा है क्या। तो आपको एक और रिलेशन तो बताइए, ये रिलेशन क्या है, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma.
this is equal to one, यानी cos square pi by four plus cos square pi by two plus cos square theta is equal to one. इसका वैल्यू कितना होता है? वन बाई टू। तो यहां से कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू कितना आ गया? वन बाई टू, यानी थीटा कितना लिख देंगे अपन? पाई बाय फोर, या फिर माइनस पाई बाय फोर भी हो सकता है। नहीं, cos square theta one by two है तो यहां से आप थीटा को पाई बाय फोर या फिर माइनस पाई बाय फोर लिख दें। अब देखें इसने एक्यूट एंगल बोला है तो पाई बाय फोर ही होगा। चलिए अब इसने क्या बोला, एक वेक्टर है जिसका magnitude ये है और इसकी direction. तो भाई अगर मैं कोई वेक्टर लिखना चाहता हूं जो एंगल अल्फा बीटा और गामा बना रहा है, तो यहां से आप ये बोल सकते हैं क्या, अगर वो वेक्टर को मैंने पी वेक्टर बोला है तो भाई वो वेक्टर की direction कैसे निकालेंगे? Cos alpha i cap plus cos beta j cap plus cos gamma k cap. क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? अब यहां से कॉस अल्फा यानी पाई बाय फोर आ जाएगा, है ना, ये कितना आ जाएगा one by root two i cap plus plus zero j cap plus plus one by root two k cap. क्या ये बात समझ में आ रही है? इसकी, इसका magnitude कितना है? वन है ना, इसका magnitude वन होगा तो ये पी कैप लिख देते हैं। अब इसका magnitude कितना बना रहा है? पांच रूट दो, तो भाई इसको मल्टीप्लाई कर दो, five root two p cap is equals to five root two times of one by root two i cap plus one by root two k cap. भाई इसको मल्टीप्लाई कर दे, ये आ जाएगा फाइव आई प्लस फाइव के, और इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है क्या? इजी था, बस ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए था। कैसा लगा सवाल? बढ़िया, चलें आगे। अगला वेक्टर ज्वाइनिंग टू पॉइंट्स, है ना, मैं, मैं डायरेक्टली इसका सवाल करवा देता हूं तुम्हें। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है दो तीन चार और ये पॉइंट है पांच सात नौ। आप ए बी वेक्टर निकाल दीजिए और दूसरी चीज ए बी का magnitude भी बता दीजिए। करिए भाई, जल्दी से करिए। कैसे करेंगे इसको? दिस माइनस दिस, है ना भाई, क्या आ जाएगा three i cap plus four j cap plus five k cap. इसका magnitude बताएं जल्दी से, नौ सोलह और ये पच्चीस और पच्चीस पचास, यानी ये पांच रूट दो के बराबर आ जाएगा। और इस तरीके से आप इस वेक्टर को निकाल सकते हैं। ए ये directed from P to Q, P से क्यू की तरफ। बताएं भाई क्या होगा जल्दी से। दिस माइनस दिस, यानी ये आ जाएगा minus three i cap plus this minus this, ये हो जाएगा माइनस फाइव जे कैप और माइनस फोर के कैप।
और इस तरीके से आप निकाल सकते हो। अच्छा, इसका magnitude भी बता दो, इसका magnitude कितना हो जाएगा, निकालना पांच रूट दो ही आ जाएगा, करके देखना, क्लियर है। अब ऐसे सवाल आते हैं दो नंबर में, कर सकते हो, है ना। इसकी direction में एक यूनिट वेक्टर लिख सकते हो, क्या करोगे, दिस अपॉन दिस आ जाएगा, ठीक है। चले आगे, अगला सेक्शन फॉर्मूला, ध्यान से सुनना। स्ट्रेट लाइन आपने पढ़ा था इलेवेंथ में, वहां पे देखा था, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, यहां पे भी सेम है। सेक्शन फॉर्मूला, दो पॉइंट है, ये मेरे पास ए पॉइंट है, ये मेरे पास बी पॉइंट है। सुनना ध्यान से, इसका पोजीशन वेक्टर है ए वेक्टर और इसका पोजीशन वेक्टर है बी वेक्टर। एक पॉइंट है पी जो इसको एम रेशियो एन में काटता है इंटरनली, तो P के कोऑर्डिनेट्स इन दोनों के फॉर्म में आप निकाल सकते हैं। कैसे, this into this which is equals to m B vector plus n times of A vector upon m plus n. ये इंटरनली है, अगर एक्सटर्नली होता है तो यहां पे और यहां पे दोनों पे क्या आ जाता है, माइनस। इस तरीके से आप सेक्शन फॉर्मूला लगा भी सकते हैं और आंसर भी निकाल सकते हैं। क्या ये बात सबको समझ में आई? जैसे इसका एक सवाल अगर मैं आपके लिए लेकर आऊं, ये रहा भाई, आप बता दीजिए दोनों का मिड पॉइंट क्या होगा। अच्छा, ये मिड पॉइंट का मतलब वन रेशियो वन रेशियो होता है क्या? और अगर ये होता है इसका मतलब मैंने बोल दिया इसके पॉइंट दे रखे थे दो तीन चार और ये दे रखा था आपको चार एक और माइनस दो, ये वन रेशियो वन है। क्या करोगे, देखो ये तो पॉइंट है, तो या तो वो फॉर्मूला लगाओ या फिर इसमें ए वेक्टर लिख लो, two i cap plus three j cap plus four k cap, ये इसके, इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर हो गया। इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, four i cap plus j cap minus two k cap, ये क्या हो गया, बी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर। अगर मैं आपसे पूछूं भाई पी का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे सर, क्योंकि ये सेक्शन फॉर्मूला लगाओगे तो one into B plus one into A upon one plus one, यानी ये किसके इक्वल हो जाएगा, A vector plus B vector divide by two. और इस तरीके से आप P को बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो। दिस प्लस दिस ये हो जाएगा सिक्स आई कैप और साथ में plus four j cap plus two times of k cap upon, ये आ जाएगा three i plus two j plus k. और इस तरीके से आप P point का पोजीशन वेक्टर निकाल सकते हैं। लिख लो इसे, इसे लिख लो जल्दी से। चले आगे, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। Show that A B C are the position vector of this forms right angle triangle. अब देखो पोजीशन वेक्टर है, मैंने क्या किया, मैंने एक ट्रायंगल बना लिया, मैंने क्या किया, एक ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। अब ये ट्रायंगल ऐसा बना दिया, ठीक है। अभी मुझे नहीं पता 90 डिग्री कौन सा इनमें से, मुझे नहीं पता। मैंने क्या किया, ए पॉइंट बोल दिया, इसको बी बोल दिया और इसको क्या बोल दिया, सी। इसका पोजीशन वेक्टर मुझे पता है, इसका पोजीशन वेक्टर क्या है भाई, ये है थ्री I cap minus four J cap minus four K cap. इसका पोजीशन वेक्टर क्या है? इसका पोजीशन वेक्टर है two I cap minus J cap plus K cap, और इसका पोजीशन वेक्टर है I minus three J minus five K, इस तरीके से। अच्छा, राइट एंगल ट्रायंगल प्रूव करना है, पाइथागोरस थ्योरम पता है। अब देखो पाइथागोरस थ्योरम निकालने के लिए आपको ये साइड लेंथ निकालनी पड़ेगी। अब साइड लेंथ के लिए आपको ये वेक्टर निकालना पड़ेगा और उसका magnitude निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज मैंने क्या निकाल दी यहाँ पे, ए बी वेक्टर। ध्यान, ध्यान से समझें, आपको समझ में आया क्या मैंने सोच के निकाला, ऐसा थोड़ी ना कुछ भी निकाल देंगे। पहले मैंने सोचा यार ये वेक्टर निकाल दूं और फिर इसका magnitude निकालूंगा तो ये लेंथ आ जाएगी। ए बी वेक्टर यानी B minus A, B minus A करोगे तो दिस माइनस दिस ये क्या बन जाएगा, minus I cap, this minus this ये आ जाएगा थ्री जे कैप, और दिस माइनस दिस ये आ जाएगा फाइव के कैप। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? सिमिलरली मैंने अगला वेक्टर कौन सा निकाल दिया, B C vector. B C vector क्या आ जाएगा, ध्यान से देखें भाई, बी सी यानी सी माइनस बी, ये हो जाएगा minus I cap minus two J cap और माइनस सिक्स के कैप। क्लियर है क्या ऐसा? और अगला ए सी वेक्टर, अगला कौन सा वेक्टर आ गया, ए सी यानी सी माइनस ए, और सी माइनस ए कितना हो जाएगा, माइनस टू आई, साथ में कितना आ जाएगा माइनस जे और माइनस के, कितना आ जाएगा माइनस के। चलिए अब बात करते हैं कौन सी की, इसकी लेंथ की, ए बी वेक्टर के magnitude की। क्या इसका magnitude निकाल दोगे? नौ दस चौदह और पंद्रह, नहीं <laughs> दस और पच्चीस कितना हो गया पैंतीस। क्लियर है? अगला बी सी, इसका magnitude कितना होगा थर्टी सिक्स फोर्टी वन, और अगला सी ए, सी ए ये क्या हो गया रूट सिक्स। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलती थी कि sir A square plus B square is equal to कितना हो गया सी स्क्वायर। ध्यान से सुनना, इसका लेंथ आ गया अंडर रूट थर्टी फाइव, इसका लेंथ आ गया कौन से वाले का, बी सी का रूट फोर्टी वन, और ये लेंथ आ गया रूट सिक्स। अब देखें इसका स्क्वायर, यानी अगर मैं बोलूं ए बी के magnitude का स्क्वायर प्लस ए सी के magnitude या सी ए के magnitude का स्क्वायर है ना is equal to B C के magnitude का स्क्वायर है, तो आप ये बोल दोगे सर यहां से आपको ये पता चल गया C square plus B square is equal to A square. तो ये वाला जो लेंथ है ना भाई, ये देखो ये ये तो ये हाइपोटेनियस हो गया, ये 90 डिग्री हो गया, तो क्या ये एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा? और अगर राइट एंगल ट्रायंगल होगा, आपने प्रूव कर दिया क्या, क्लियर है क्या? इस तरीके से आप वेक्टर की हेल्प से भी प्रूव कर सकते हैं आपके ट्रायंगल को कि वो राइट एंगल होगा या फिर नहीं होगा।
आगे बात करते हैं एक सेक्शन फॉर्मूला का एक और सवाल, ध्यान से सुने। इसने बोल रखा है find the position vector of point R joining P and Q. इसके पोजीशंस दे रखे हैं। देखो अब इसको आप पॉइंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, पोजीशन वेक्टर के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। ये पॉइंट आ गया P और ये पॉइंट आपका आ गया Q। अगर मैं इस पॉइंट को लिखना चाहूं, ये one comma two comma minus one आ गया और ये आपके पास कितना आ गया minus one one and one, ऐसा भी तो लिख सकते थे, है ना। अब इसने क्या बोला कि भाई इंटरनली, पहला कौन सा है इंटरनली, तो इस पॉइंट को आर बोल दिया और ये इसको किस रेशियो में काट रहा है, टू रेशियो वन। सबसे पहले इंटरनली का फॉर्मूला क्या करेंगे, इंटरनली का फॉर्मूला जिनको नहीं पता, देखो अगर ये पी वेक्टर बोलता हूं, इसको मैं क्यू वेक्टर बोलता हूं, तो यहां से आर वेक्टर का फॉर्मूला बनेगा two times of Q vector plus P vector divide by divide by two plus one which is equal to three. ये किसके लिए है, इंटरनली। और अगर एक्सटर्नली की बात करें तो कहां फर्क आता है, फर्क आता है यहां पे माइनस में, तो इसमें हो जाएगा two Q minus P upon upon में two minus one which is equal to one. अब भाई फॉर्मूला लगाइए, आंसर निकाल लीजिए, आंसर निकाल लीजिए। तो देखें भाई टू क्यू, तो भाई इसको टू से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करना है, तो देखो यहां से ये क्या बन जाएगा भाई, ये बन जाएगा R vector is equal to, बताएं भाई इसको टू से मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा minus two I cap plus two J cap plus two K cap और साथ में plus I plus two J minus K upon, upon में कितना आ गया थ्री, ये हो जाएगा minus I cap plus four J cap plus K cap divide by three. ये हो गया इंटरनली का, ये पहला पार्ट। दूसरे पार्ट की बात करेंगे आर वेक्टर, भाई एक्सटर्नली क्या करेंगे टू क्यू माइनस पी, तो भाई ये आ जाएगा minus two I cap plus two J cap plus two K cap और minus times of I minus two J या plus two J minus K upon, upon में टू माइनस वन। तो यार ये तो सॉल्व कर लो यार, ये तो आ गया माइनस थ्री आई, ये जे तो कैंसिल ही हो गया और ये कितना आ गया प्लस थ्री के, और इस तरीके से आप निकाल लोगे। क्या ये समझ में आया, क्लियर है? चलें आगे, देखो आसान था, चलें आगे। आगे बात करते हैं Scalar product. अब यहां से सवाल बनने चालू होते हैं Scalar product, ठीक है, यानी जिनका प्रोडक्ट करने पे एक स्केलर वैल्यू आए। अब ये होता क्या है उसके लिए ध्यान से सुनना, मैं आपको बताता हूं। मानिए आपके पास दो वेक्टर है, ये ए वेक्टर हो गया, ये बी वेक्टर हो गया, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है थीटा, दोनों के बीच में एंगल कितना है थीटा। Scalar product को डिनोट करते हैं ए डॉट बी के साथ। किसके साथ? ए डॉट बी के साथ। और इसका वैल्यू आता है, इसका magnitude which is equal to magnitude of A, इसका magnitude, दोनों का magnitude into cos of theta. Theta क्या होता है? दोनों के बीच का एंगल है ना। देखो दोनों के टेल को मिलाओ और बीच में जो एंगल बन रहा है वो हो जाएगा थीटा। तो भाई ए डॉट बी का वैल्यू किसके इक्वल आएगा? Magnitude A, magnitude B and cos theta. Theta zero से पाई के बीच का कोई वैल्यू हो सकता है, तो इस तरीके से आप बिल्कुल निकाल सकते हो। क्लियर है क्या? चलिए अब बात करते हैं, ये एक रियल नंबर होगा क्योंकि देखो magnitude रियल होता है, कॉस थीटा भी रियल होता है, तो ये एक रियल नंबर होगा। अगला, अगर ए डॉट बी जीरो है, है ना, और अगर ए डॉट बी जीरो है, सुनना ये वैल्यू जीरो है, अगर ये दोनों नॉन जीरो है तो कॉस थीटा जीरो हो जाएगा, यानी थीटा कितना 90 डिग्री। मतलब अगर मैंने आपसे बोला कि मेरे पास एक वेक्टर ये रहा, दूसरा वेक्टर ये रहा और दोनों के बीच में एंगल कितना है 90, यानी इनका डॉट प्रोडक्ट किसके इक्वल आएगा जीरो के। तो यहां से ये चीज बोल रखी है कि अगर, अगर दो vectors एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो इनका डॉट प्रोडक्ट किसके इक्वल आता है, जीरो के इक्वल आता है। लिख लें इसे। अगला, अगर theta is equal to zero है, मतलब अगर, अगर थीटा जीरो है इसका मतलब एक वेक्टर ये रहा और जीरो एंगल का मतलब दूसरा वेक्टर भी इसी के ऊपर है, तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, इसके magnitude का होल स्क्वायर। क्लियर है क्या? इसके magnitude का होल स्क्वायर इस तरीके से। क्लियर है? अगला, अगर थीटा पाई है तो कॉस पाई माइनस वन होता है क्या, तो ए डॉट बी का वैल्यू कितना हो जाएगा, minus magnitude A magnitude B. अगला, अब देखो एक और चीज बताता हूं, एक और चीज बताता हूं, I डॉट आई का वैल्यू बच्चों वन होता है। I डॉट आई, अच्छा ये, ये इसने रुको एक मिनट, I डॉट आई या फिर जे डॉट जे या फिर के डॉट के, इन तीनों का वैल्यू वन होता है। पर, पर एक और चीज ध्यान देना, आई का डॉट जे के साथ या फिर जे का डॉट के के साथ या फिर के का डॉट आई के साथ, इनका वैल्यू जीरो होता है। क्यों? क्योंकि बच्चों आई और जे के बीच में एंगल 90 डिग्री है, तो दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर है तो उनके डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा इस तरीके से। क्लियर है क्या? अगला, अगर थीटा एंगल है तो सुनना, अगर दो vectors के बीच में एंगल निकालना है तो भाई अपने पास फॉर्मूला क्या बनेगा मुझे बताओ, ए डॉट बी, इसका magnitude क्या बन रहा था, magnitude A magnitude B cos theta. तो यहां से कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा, इस वाली क्वांटिटी को नीचे लाइए तो थीटा किसके इक्वल आ जाएगा, कॉस को उधर ले जाएंगे ऐसा कॉस इनवर्स। क्लियर है? अच्छा, the scalar product is commutative, यानी ए का बी के साथ डॉट लो या बी का ए के साथ डॉट लो, वो सेम आता है। अच्छा आ, सर एक डॉट लेके बताइए, जैसे, जैसे इसको छोड़ो, अभी ये बताओ, ए को मैंने मान लिया और बी को मैंने मान लिया, इसको बोल दिया x one i cap plus y one j cap plus z one k cap, और बी मैंने बोल दिया x two i cap plus y two j cap plus z two k cap. आप सर ए डॉट बी बता दो कैसे निकालते हैं। सुनना, ए डॉट बी निकालना बहुत आसान है। पहले इन दोनों का प्रोडक्ट लिख लो, which is x one x two, प्लस इन दोनों का product y one y two plus z one z two, इस तरीके से इजीली। क्लियर है क्या? इस तरीके से आप बिल्कुल निकाल सकते हो। अब ये कैसे आया तो देखो, ए डॉट बी का मतलब क्या था, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap, और इसका dot x two i cap plus y two j cap plus z two k cap. अब देखना, सबसे पहले इसको लेकर गए और इसके साथ डॉट लिया, I dot I one होता है तो एक्स वन और एक्स टू आ गया, कितना आ गया x one x two, plus इसको लेके गए इसके साथ, I dot J कितना होता है जीरो, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है, I dot के भी जीरो होता है, वापस से लिखने की जरूरत नहीं है, इसको लेके गए इसके साथ जीरो, फिर वापस से कितना आ गया वाई वन वाई टू, और इसका इसके साथ कितना हो गया जीरो, फिर इसको इसके साथ जीरो, इसके साथ जीरो, और फिर कितना आ गया जेड वन जेड टू। इस तरीके से निकाल लेते हैं। क्लियर है? अब एक सवाल है आपके पास, इसने बोल रखा है आप दो VECTORS के बीच में एंगल निकाल लो, है ना भाई। ये दो VECTORS कैसे हैं ध्यान से सुनना। मैंने बोल दिया ये एंगल है थीटा, और आपको बोल रखा है ए डॉट बी का वैल्यू कितना है अंडर रूट ऑफ थ्री, और magnitude है दो और वन, कितना है दो और वन। ये ए वेक्टर हो गया, ये आपके पास बी वेक्टर हो गया। आप दोनों के बीच का एंगल निकाल लो। तो फॉर्मूला बताइए, फॉर्मूला क्या बनता है, cos theta is equal to A dot B upon root three upon दो इंटू वन। ये क्या आ गया कॉस थीटा। तो भाई कॉस थीटा का value root three upon two कब होता है? आ, सर तीस पे, हाँ सही है, ये आ जाएगा पाई बाय सिक्स। क्लियर है क्या? इस तरीके से आप बिल्कुल निकाल सकते हो। चलें आगे, आगे चलें। अगला कुछ प्रॉपर्टी, ए का बी के साथ डॉट या फिर बी का ए के साथ सेम होता है। क्लियर है क्या? ये दोनों क्या होते हैं सेम। अगर ए का डॉट बी प्लस सी के साथ लो, वो किसके बराबर आएगा? ए का बी के साथ लिया प्लस ए का सी के साथ लिया। अगला एम, एम देखो एक स्केलर, स्केलर क्वांटिटी है, एम को बाहर निकाल सकते हो इजीली। अगला scalar product of two vectors in a component form, ये तो वो इस तरीके से आता है, ये अभी अपन ने निकाल के देखा था, ठीक है। Find the angle theta between this, formula लगाइए, आंसर निकालिए। तो सबसे पहले क्या जरूरत है, ए का magnitude. सबसे पहले क्या निकालेंगे, ए का magnitude, फिर बी का। भाई ए का बताइए अंडर रूट टाइम्स ऑफ कितना आ गया थ्री, बी का कितना आ गया अंडर रूट थ्री, निकाल लोगे ना ये वन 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 थ्री, क्लियर है। अच्छा ए डॉट बी निकालिए अब, अब ए क्या निकालिए, ए डॉट बी, तो कैसे निकालते हैं, one one plus one into minus one plus minus one into one, ये आ जाएगा A dot B is equal to one minus one minus one, cancel हुआ, A dot B is equal to minus one. Cos theta का फॉर्मूला बताइए, कॉस थीटा का फॉर्मूला ये आ जाएगा minus one upon तो यहां से कॉस थीटा कितना आ जाएगा, माइनस वन बाई थ्री, तो थीटा कितना आ जाएगा, cos inverse minus one by three. Clear है, निकाल लोगे इस तरीके से। चलें आगे, आगे चलें, अगली बात करते हैं अगले सवाल की। ये रहा ए प्लस बी और ए माइनस बी परपेंडिकुलर है। देखो अब इसको मैंने क्या बोल दिया भाई, ये पी वेक्टर हो गया और ये क्या हो गया आपके पास क्यू। तो क्या पी वेक्टर निकाल सकते हो, क्या क्यू वेक्टर निकाल सकते हो? बताओ पी कैसे निकालोगे, दोनों का एडिशन ये हो जाएगा six I cap plus two J cap minus eight K cap, और क्यू क्या हो जाएगा ए माइनस बी, ये हो जाएगा four I cap minus four J cap और प्लस टू के कैप। ठीक है, अब मुझे क्या प्रूव करना है, ये दोनों क्या है 90 डिग्री पे। कैसे करेंगे, दो vectors अगर 90 डिग्री पे तो इनका डॉट प्रोडक्ट निकालिए। क्या निकालिए, डॉट प्रोडक्ट। कैसे निकालेंगे, ये आ जाएगा 24 माइनस एट माइनस सिक्सटीन, तो ये कितना आ गया P dot Q is equal to zero. तो भाई P vector और Q vector क्या आ जाएंगे, परपेंडिकुलर। समझ में आया? यानी अगर दो vectors को परपेंडिकुलर प्रूव करना है तो आप क्या करेंगे, उन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लेंगे और वो किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा। लिख लें आप। चलें आगे, आगे चलें। अगला देखो, एक, एक, एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर या फिर लाइन के ऊपर प्रोजेक्शन। मानिए आपके पास ये वेक्टर है, ए वेक्टर है, और ये मेरे पास कौन सा वेक्टर है, बी वेक्टर है ना। या फिर रुको स्टैंडर्ड फॉर्मूले से बता देता हूं, ये बी वेक्टर हो गया और ये आपके पास क्या हो गया, ए वेक्टर। अपन को क्या निकालना है, projection of A vector on B vector. सुनना कैसे निकालते हैं, देखो ए का बी के ऊपर प्रोजेक्शन निकालना है तो ए डॉट बी निकाल दीजिए, अपॉन में magnitude ऑफ क्या लिख दीजिए, magnitude ऑफ बी। जिसके ऊपर निकाला जाता है उसका magnitude नीचे आ जाता है। मतलब अगर मैं आपसे बोलूं projection of B vector on A vector, ये क्या होगा, तो आप बोलोगे सर बी डॉट ए, पर नीचे कौन आएगा, ए। क्यों, किसके ऊपर निकाला गया उसके ऊपर मेरा फोकस रहता है। नीचे अगर बी के ऊपर निकाल रहे हैं तो नीचे बी आएगा, अगर ए के ऊपर निकालोगे तो नीचे क्या आ जाएगा, ए। इस तरीके से, ठीक है। तो यहां पे अब अगर अपन बोलें, इसका सवाल ये रहा भाई, इस projection of this on this, बताओ भाई कैसे निकालोगे, कैसे करोगे भाई, इसका प्रोजेक्शन इसके ऊपर, तो भाई किसके ऊपर निकालना है, बी के ऊपर, तो आंसर क्या आएगा, A dot B upon magnitude of B. करें भाई जल्दी से बताएं कितना आ रहा है, ये आ जाएगा दो प्लस छह प्लस दो अपॉन अंडर रूट कितना आ जाएगा, वन प्लस फोर प्लस वन। अरे ये निकालना आ रहा है ना सबको, कैसे निकालते हैं, टू वन जा टू है ना, ऐसे निकाल रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। ये आ जाएगा छह और चार दस अपॉन अंडर रूट सिक्स। क्लियर है? इस तरीके से आप एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर या फिर लाइन के ऊपर प्रोजेक्शन निकाल सकते हो। क्लियर है? चले आगे, आगे चले। ये रहा फाइंड ए माइनस बी का magnitude, अगर ए और बी आपको पता है और ए डॉट बी पता है। देखिए इन टाइप के सवाल कैसे किए जाते हैं। मैंने क्या किया, मैंने किया भाई मुझे क्या वैल्यू निकालनी थी, इसको मैंने बोल दिया कुछ x है is equals to A minus B का magnitude. अब देखो बच्चों, इसका magnitude डायरेक्ट तो नहीं निकलेगा, पर आप क्या कर सकते हैं, इसका स्क्वायर कर दो। इसका क्या कर दो, स्क्वायर। एक प्रॉपर्टी याद रखना कि भाई अगर magnitude ऑफ ए के स्क्वायर की बात करें वो ए डॉट ए होता है। क्या होता है, ए का ए के साथ डॉट प्रोडक्ट। तो अगर मैं इस magnitude को देखूं, इसका स्क्वायर है, तो मैं क्या बोल दूंगा, ये हो जाएगा ए माइनस बी का dot product with A minus B. अब देखो कैसे लेंगे, सबसे पहले ए का ए के साथ डॉट यानी ए डॉट ए आ जाएगा, फिर, फिर माइनस कितना आ जाएगा, ए डॉट बी आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, माइनस बी डॉट ए आ जाएगा, और फिर प्लस कितना आ जाएगा, बी डॉट बी। समझ में आया? ये किसकी वैल्यू है, एक्स स्क्वायर की। अपन को क्या निकालना है, एक्स। तो भाई ए डॉट ए, क्या ये magnitude ऑफ ए का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो ए डॉट बी या फिर बी डॉट ए, ये दोनों सेम होते हैं, ये दोनों क्या होते हैं, सेम। तो इसको लिख दोगे minus two A dot B plus, plus magnitude of B का होल स्क्वायर। लगाएं भाई फॉर्मूला लगाएं और आंसर बताएं। ये कितना आ गया, चार, ए डॉट बी सेवेंटी फोर है, तो ये कितना आ गया, minus two times of seventy four plus B square कितना आ गया, नाइन। सॉल्व कर लेंगे, एक सेकेंड रुकना यार। इसकी वैल्यू चेंज कर दो, इसकी वैल्यू कितना कर दो, फोर कर दो, इसकी वैल्यू कितनी कर दो, फोर है, नहीं तो ये फाइनाइट नहीं आएगा, ठीक है। थोड़ा सा करेक्शन कर लेना। ये कितना लिख दिया अपन ने, फोर, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी कर दी, फोर। हाँ बताएं अब, तो ये एक्स स्क्वायर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तेरह माइनस आठ, तो x square is equal to five, यानी एक्स का वैल्यू कितना हो गया, रूट फाइव। तो आंसर कितना आ जाएगा, रूट फाइव। नेगेटिव कभी नहीं होगा क्योंकि magnitude is never negative, it is always zero या फिर पॉजिटिव। इसका आंसर कितना आ गया, रूट फाइव। क्या इस तरीके का सवाल कर सकते हो? अच्छा, अब, अब तुम्हारे लिए होमवर्क क्या है, तो मुझे बताओगे ए प्लस बी का magnitude कितना आएगा, तुम्हारे लिए ये होमवर्क है, बताना कितना आ रहा है कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स तुम्हारा है, बताइएगा कितना आ रहा है, ठीक है। ये सेम इसी प्रोसीजर से करना, आपका आंसर बिल्कुल आपके पास आ जाएगा। लिखो भाई जल्दी से, जल्दी से करें, चलें आगे, आगे चलें। अ यूनिट वेक्टर है ए, यानी इसका magnitude किसके इक्वल है, वन। आपको किसका magnitude बताना है, एक्स का, अगर ये इसके बराबर है। अब सुनना, सुनना भाई ध्यान से, क्या बोला गया है, x minus A dot X plus A is equals to eight. दो नंबर में सवाल आने के चांसेस है। देखो x का डॉट x के साथ कितना हो जाएगा, x dot x minus plus x dot A minus A dot x और प्लस या फिर minus minus A dot A is equals to eight. देखें भाई ये दोनों वैल्यू कट जाएगी, क्यों? X का a के साथ डॉट या फिर a का x के साथ डॉट क्या होता है, इक्वल, मतलब सेम होगा। तो ये हो जाएगा magnitude ऑफ x का whole square minus magnitude of a का whole square is equals to A. भाई ये वन है तो लिख दीजिए magnitude ऑफ x का whole square is equals to, इधर लाए तो नाइन, तो यहां से magnitude of x is equals to कितना आ गया थ्री, नेगेटिव नहीं होगा तो आंसर कितना आ जाएगा इसका थ्री। इस तरीके से आप बिल्कुल आंसर निकाल सकते हैं। चलें आगे, चलें, चलिए बहुत ही बढ़िया। आगे show that this this and this are collinear. अब देखो तीन पॉइंट को अगर कोलिनियर प्रूव करना है तो उसके लिए वेरियस मेथड होते हैं। कुछ मेथड मैं तुम्हें सिखा देता हूं, कुछ मेथड तुम अपने आप सीख जाओगे। देखें पहला मेथड, अब देखो ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है, मतलब एक लाइन पे होंगे। क्या होंगे? एक लाइन पे, ठीक है। अगर ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है ना बच्चों, तो आप एक काम कीजिएगा, आप क्या काम कीजिएगा, आप ए बी वेक्टर निकाल दीजिएगा। क्या क्या निकाल दीजिएगा, ए बी और बी सी और एक सी, ये तीन वेक्टर निकाल दो। अब सुनना, मानो इसकी लेंथ वन है, इसकी लेंथ टू है, और ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूं। देखो अगर ए बी वेक्टर निकाला उसकी लेंथ वन है, बी सी वेक्टर निकाला उसकी लेंथ टू है, और ए सी वेक्टर निकाला उसकी लेंथ तीन है, तो क्या ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर ही होंगे? बिल्कुल सही बात है। तो यही तो होता है कोलिनियर में कि भाई इन दोनों का सम किसी तीसरे के बराबर है। तो आप क्या कीजिए, इन तीनों की magnitude की वैल्यू पे फोकस कीजिए। किस पे फोकस कीजिए? तीनों के magnitude पे। निकाल के देखते हैं। ए बी, ए बी क्या होगा, बी माइनस ए, यानी ये क्या बन जाएगा, है ना भाई। यहां पे पहले अपन ए बी वेक्टर निकालेंगे, क्या निकालेंगे, ए बी वेक्टर, फिर क्या निकालेंगे, फिर इनका magnitude. बताएं भाई क्या होगा, बी माइनस ए, ये हो जाएगा माइनस थ्री आई कैप, फिर, फिर हो जाएगा माइनस जे कैप और माइनस टू के कैप। अगला बी सी, बी सी मतलब this minus this which is equal to six I cap, फिर माइनस टू जे कैप और माइनस फोर के कैप। और अगला ए सी, ए सी मतलब C minus A which is equal to nine I cap minus three J cap और माइनस सिक्स के कैप। अब ध्यान से सुनना, कुछ गलती करी हो तो वो देख लेते हैं। बी सी मतलब सी माइनस बी, छः माइनस दो और माइनस चार, ये सही है। ए बी यानी बी माइनस ए, ये हो जाएगा थ्री आई कैप, कितना हो जाएगा बी माइनस ए, ये प्लस थ्री आई कैप, ठीक है, plus three I cap minus J और ये, ठीक है, ध्यान से सुनो। अब आप लेंथ निकाल दें ए बी की, ये लेंथ कितनी आएगी, अंडर रूट निकालना है, ध्यान से निकालना, नौ और एक दस और चार चौदह। अगला बीसी की लेंथ निकालें, बीसी की लेंथ किसके बराबर आ जाएगी, अंडर रूट, ध्यान से सुनना भाई, ये आ जाएगी thirty six plus four plus sixty और ये हो जाएगा अंडर रूट फिफ्टी सिक्स। अच्छा, इसको ऐसा भी लिख सकते थे क्या, फोर इंटू फोर्टीन और इस फोर को बाहर निकाला तो टू फोर्टीन। अगला मैंने निकाला एसी, ये लेंथ कितनी आ जाएगी अंडर रूट, ध्यान से देखें, नाइन नाइन जा eighty one plus nine plus thirty six, देखें भाई ये कितना आ जाएगा नाइन्टी और वन टू सिक्स। अच्छा, इसको ऐसा भी लिख सकते थे क्या, नौ इंटू चौदह और नौ को बाहर निकाला तो थ्री रूट फोर्टीन। तो अब यहां से देखें इन दोनों का लेंथ इसके बराबर आ गया, यानी मैंने ये देख लिया कि दो साइड्स का लेंथ तीसरी साइड के बराबर ट्रायंगल में तो नहीं हो सकता, तो ये क्या बनेंगे, कोलिनियर आपके पास बन जाएंगे। देख लो, क्लियर है क्या, इस तरीके से। और आ, मतलब संजोग की बात देखो, <laughs> जो एग्जाम्पल लिया वैसा ही ये बन गया, ठीक है। <laughs> ये क्यों बना उसका रीजन है, क्योंकि <laughs> ऐसे ही बनता है, है ना, बहुत सालों से कर रहे हैं, तो लिख लो इसे, इसे लिख लो। ये ऐसे करोगे तो तुम्हारा एक नंबर भी नहीं कटने वाला, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। चलें आगे, आगे चलें। अगला, अगर a plus B plus C is equal to zero है, आपको किसका वैल्यू निकालना है, a dot B plus B dot C plus C dot A. A B C एक यूनिट VECTORS है, तो मुझे जल्दी से पहले तो ये बता दो, ए का magnitude, बी का magnitude और सी का magnitude किसके बराबर आएगा, वन। अब देखें भाई, आप पहले फोकस करें आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, आपको वैल्यू निकालनी है इस वाली क्वांटिटी, और आपको गिवन क्या है, आपको गिवन है ये। तो देखो इस सवाल को करने के लिए मैंने क्या किया, a plus B plus C, A plus B plus C का magnitude कितना हो गया, जीरो। आप क्या कीजिए, दोनों साइड स्क्वायर कर दीजिए, है ना। देखो इसका magnitude is equal to कितना हो गया, जीरो, ये सही बात है क्या, और इसके स्क्वायर का magnitude भी कितना हो गया, जीरो। इसका फायदा क्या होगा, आपको एक प्रॉपर्टी पहले बताई थी मैंने, ए का magnitude, क्या ये समझ में आ रहा है, तो यहां से आपके पास कितना आ जाएगा, A plus B plus C is equal dot with A plus B plus C, ये कितना हो जाएगा भाई, जीरो। अब मुझे ये बताओ, ए का ए के साथ डॉट कितना होता है, ए स्क्वायर, क्या डायरेक्ट ए स्क्वायर लिख दें, बी का बी के साथ बी स्क्वायर प्लस सी का सी के साथ सी स्क्वायर। याद करो प्रॉपर्टी सेम वैसी बनती है, प्लस टू टाइम्स ऑफ क्या बन जाएगा, A dot B plus B dot C plus C dot A, और ये किसके इक्वल आ गया, जीरो।
अरे इन तीनों का वैल्यू वन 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 है क्या, तो ये हो गया three plus two times of required is equals to zero. तो रिक्वायर्ड का वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस थ्री बाई टू, यानी आपका आंसर कितना हो गया, माइनस थ्री बाई टू। ये कैसे आया, किसी को डाउट है तो <laughs> एक एक को प्रोडक्ट कर ले, अपने आप उसके पास भी आ जाएगा। चलें आगे, आगे चलें। अगला vector product of two vectors, ध्यान से सुने, दो vectors का Vector product कैसे निकाला जाता है। पहली बात तो इस जब Vector product लेते हैं वो वेक्टर क्वांटिटी आता है, यानी अगर मैं आपसे बोलूं कि ये एक प्लेन है, ये एक वेक्टर है, ये दूसरा वेक्टर है, ये ए वेक्टर हो गया, ये बी वेक्टर हो गया, तो भाई इनका Vector product इस प्लेन के परपेंडिकुलर एक वेक्टर है, और वो आता क्या है, तो ध्यान से सुने, ए क्रॉस बी ऐसे तो डिनोट करते हैं, ये आता है magnitude ए magnitude बी और साइन थीटा, और साथ में आ जाएगा एन कैप। एन कैप क्या होता है, एन बच्चों ये, ये जो प्लेन है ना इसके परपेंडिकुलर वेक्टर होता है, यानी अगर दो vectors के परपेंडिकुलर आपको कोई वेक्टर निकालना है तो दोनों का क्या कर दो, क्रॉस ले लो। अभी आगे बहुत सवाल आएँगे ऐसे और ऐसे अपन करने भी वाले हैं। देखें तो भाई ये एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है, ये इसका magnitude हो गया, ठीक है। तो अच्छा अब बताइए भाई, अब बताइए ये वही सेम चीज है ना, ए क्रॉस बी अगर दोनों के बीच में एंगल थीटा है तो ए क्रॉस बी क्या आ जाएगा, magnitude A magnitude B sine theta into N cap, ठीक है। चल कुछ रिजल्ट्स देखिए, ए क्रॉस बी एक वेक्टर होता है जो अपन ने बात कर ली है। अगला अगर ए और बी vectors की बात करें वो जीरो कब होगा, देखना भाई मुझे बताओ, A vector cross B vector is equal to zero, यानी magnitude A magnitude B sine theta is equal to zero. ये, ये तो जीरो नहीं है, साइन थीटा जीरो है तो थीटा कितना आ जाएगा, या तो जीरो या फिर पाई। अब थीटा जीरो का मतलब समझते हो, दोनों, दोनों जो vectors है ना इसके बीच में कितना एंगल हो जाए जीरो, यानी वो पैरेलल vectors हो जाए या फिर पाई, तो मतलब पैरेलल vectors हो जाए या फिर कोलिनियर vectors हो जाए, तो उस केस में क्या होता है ये, यानी I डॉट आई कितना होगा जीरो, जे डॉट जे कितना होगा जीरो, के डॉट के कितना होगा जीरो। क्या ये बात समझ में आई? तो यहां से आप बिल्कुल इजीली निकाल सकते हैं, लिख लो इसे। अच्छा ए डॉट ए जीरो है अगर थीटा जीरो है, और A dot A cross minus A zero है ना, ए क्रॉस ए जीरो होगा और ए क्रॉस माइनस ए भी जीरो होगा, है ना, क्योंकि इसमें थीटा कितना होगा पाई। अच्छा थीटा 90 हुआ तो 90 पे साइन 91 होता है, तो ये वैल्यू किसके है ना, इसका magnitude किसके इक्वल आ जाता है, इसके, इसका magnitude इसके इक्वल आ जाता है। अगला देखना, सुनना मेरी बात, दो vectors हैं, मुझे एक ऐसा वेक्टर निकालना है जो दोनों के परपेंडिकुलर है। क्या किया, दोनों के परपेंडिकुलर वेक्टर निकालना है, तो कैसे निकालूंगा देखना। ये प्लेन है, ये एक वेक्टर आ गया, ये दूसरा वेक्टर आ गया, ये ए वेक्टर है, ये बी वेक्टर है। मैं वो वेक्टर निकालना चाहता हूं जो दोनों के परपेंडिकुलर है, इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, यानी पी वेक्टर जो है वो ए के परपेंडिकुलर होगा और पी वेक्टर किसके भी परपेंडिकुलर होगा, बी के। अब सुनना ये कैसे निकाला जाता है, दोनों का क्या कर दो बच्चों, क्रॉस, और जैसे ही दोनों का क्रॉस करोगे तो P vector is equal to, इसका magnitude नहीं पता तो ये आ जाएगा ए क्रॉस बी, इस तरीके से, क्योंकि magnitude तो अपने हिसाब से ले सकते हैं, है ना, इसका magnitude तो कुछ भी हो सकता है, तो ये क्या आ जाएगा lambda times of A cross B, और इस तरीके से आप बिल्कुल निकाल सकते हैं। लिख लो इसे, इसे लिख लो जल्दी से। चले आगे, आगे चले अगला, अब वेक्टर दिस दिस, अच्छा ये एक यूनिट वेक्टर है, यानी ए क्रॉस बी का magnitude कितना आ गया बच्चों, वन, है ना। अब आपको क्या निकालना है, दोनों के बीच का एंगल कैसे निकालोगे, फॉर्मूला बताओ, साइन थीटा है ना भाई, ए क्रॉस बी का magnitude is equal to, अब देखो ये magnitude है यानी एक स्केलर क्वांटिटी है तो एन लिखने की जरूरत नहीं है, यहां पे आ जाएगा दिस इंटू साइन थीटा, और एन का magnitude वन होता है, तो यार इसका वैल्यू डाला वन इज इक्वल टू, ये हो गया थ्री, ये हो गया two by three into sine theta, ये तीन से तीन गया, साइन थीटा कितना आ गया वन बाई टू, यानी थीटा कितना आ जाएगा थर्टी डिग्री। क्या इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो, लिख लो इसे, इसे लिख लो। चलें आगे चलें, इसमें 150 डिग्री भी हो सकता है, है ना, 150 डिग्री भी हो सकता है, हाँ, पर तुम एक काम करो, इसको एक्यूट ही लिख लो, सवाल में एक्यूट एंगल लिख लो, तो आंसर 30 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। चलें आगे, अगला कुछ प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी, अगर आप ए का बी के साथ क्रॉस लेते हो, ये देखो डॉट प्रोडक्ट जैसा नहीं है कि ए का बी के साथ लो या बी का ए के साथ लो सेम आ जाए। यहां पे अगर ए का बी के साथ लोगे या फिर बी का ए के साथ लोगे, एक माइनस का अंतर आ जाएगा। वो माइनस का अंतर क्यों आएगा, क्योंकि बच्चों cos minus theta minus cos theta होता है, cos minus theta cos theta, मतलब देखो direction के हिसाब से चलो, लेफ्ट हैंड सिस्टम चलता है, इसका तो ऐसा आया और इसका अंदर की तरफ आया, है ना, तो एक की direction ऐसी है और एक की direction ऐसी है, तो उसकी वजह से क्या हुआ, एक माइनस का अंतर आ गया, यानी ए क्रॉस बी या फिर बी क्रॉस ए में क्या अंतर आएगा, एक माइनस का, ठीक है। अगला, अगर ए का क्रॉस लेते हो बी प्लस सी के साथ अलग अलग कर सकते हो, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है, और अगर एम एक कांस्टेंट है तो एम यहां रखो या यहां रखो या दोनों के बाहर रखो, वो भी सेम होता है।
चले ये रहा। अब आप मुझे सबसे पहले ए क्रॉस बी निकाल दो। देखो निकालने का तरीका मैं बता देता हूं, कई बच्चों को नहीं पता होता, वो पूरी क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ लेते हैं पर दो VECTORS का क्रॉस प्रोडक्ट वो नहीं निकाल पाते। देखें कैसे निकाला जाता है। अगर मैं बात करूंगा बच्चों ए क्रॉस बी की, तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, एक डिटर्मिनेंट बनाना पड़ेगा, आई जे और के। क्या करना पड़ेगा, डिटर्मिनेंट बनाना पड़ेगा। यहां पे ए वाले लिखो, ए वाले कौन है, थ्री वन और टू, और यहां पे कौन लिख दो, टू माइनस टू और फोर। अब देखें इसको सॉल्व करना आता है। देखिए सबसे पहले आई लिखे, है ना, इसके, इसकी रो और कॉलम को छुपाया, फोर प्लस फोर कितना हो गया, एट, ठीक है। फिर माइनस जे, अब ये कितना आएगा, बारह माइनस चार आठ, प्लस के, ये कितना आएगा, माइनस छह और माइनस दो यानी माइनस आठ। तो ये ए क्रॉस बी आया, क्या आ गया, ए क्रॉस बी। अब मैं क्या निकालना चाहता हूं, इसका magnitude, वो कैसे निकालेंगे, अंडर रूट। देखें इसका स्क्वायर 64, इसका स्क्वायर भी 64 और इसका स्क्वायर भी 64। ये 64 को ऐसा लिख सकता हूं क्या, 64 इंटू थ्री, क्योंकि 64 बाहर निकाला तो 8 आ जाएगा और ये आंसर कितना आ जाएगा, 10। क्लियर। तो इसका magnitude कितना आ गया, एट रूट थ्री। चलें आगे, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। ए क्रॉस बी रिप्रेजेंट्स, ठीक है, देन इट्स एरिया। देखें एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या होता है, अगर, अगर ये ट्रायंगल मैंने बनाया, ठीक है, एडजेसेंट साइड्स, ये ए वेक्टर हो गया, ये बी वेक्टर हो गया, है ना। अगर एडजेसेंट साइड्स है तो बच्चों ये इसका एरिया क्या आएगा, half times of A cross B. अब अगर, अगर मानो ऐसा भी लिखता मैं, ऐसा लिखता, ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया, है ना। इसका पोजीशन वेक्टर ए दे रखा है, देखो ये तो इसमें साइड्स दे रखी है, इसमें पोजीशन वेक्टर दे रखा है, ये बी और ये सी। तो इस केस में भी आप निकाल सकते हो इसका एरिया क्या आएगा, half times of A B cross A C. क्या आ जाएगा, half times of A B cross A C, मतलब B minus A cross with C minus A, इस तरीके से आप निकाल सकते हो। अच्छा एक चीज और बताना जरा, I cross I, J cross J और के क्रॉस के, इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, जीरो, जीरो होती है, ठीक है। और अगर मैं एक सर्कल बना देता हूं, इसमें बच्चों को कंफ्यूजन नहीं रहेगा फिर, है ना। एक सर्कल क्या है देखना, आई जे और के, ऐसा, ठीक है। देखना आई का जे के साथ क्रॉस बच्चों के आता है, ठीक है। जे का के के साथ क्रॉस कितना आता है, I cross J is equals to K, J cross K is equals to I और K cross I is equals to J. अगर आप साइकिल को रिवर्स करोगे तो एक माइनस आ जाएगा। मतलब अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई आई क्रॉस के कितना होगा, तो ये कितना हो जाएगा, साइकिल के उल्टे चले तो माइनस टाइम्स ऑफ जे, ठीक है, ये भी याद रखना, ठीक है। चलें आगे, आगे चलते हैं। अगर, अगर बच्चों पैरेललोग्राम की बात करूं, अगर, अगर वही सेम चीज है कि अगर ये ए और बी vectors एडजेसेंट साइड्स बनाते हैं, ये ए वेक्टर हो गया, ये बी वेक्टर हो गया, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, ए क्रॉस बी का magnitude. ठीक है, फॉर्मूला याद रखें तो बहुत ही बढ़िया, नहीं याद रखें तो याद करवा देंगे लोग। ठीक है, देखें अब क्या बोल रखा है, find the area of triangle having points this this and this as vertex. देखें भाई, ये आपके पास ए हो गया, ये आपके पास बी हो गया और ये आपके पास सी हो गया। इसके पॉइंट पता है आपको वन वन वन, इसका पॉइंट है वन टू थ्री और इसका पॉइंट क्या है टू थ्री एंड वन। ठीक है, अब देखना भाई इसका एरिया का फॉर्मूला बताओ पहले तो, क्या साइड्स दे रखी है? नहीं, तो भाई इसकी साइड्स बनाने के लिए ये एरिया का फॉर्मूला आ जाएगा half A B cross A C, half A B cross A C. क्या ए बी निकाल सकते हो आप? कैसे निकालोगे भाई? ए बी वेक्टर निकाल सकते हो, ए बी आ जाएगा दिस माइनस दिस, तो ये आ जाएगा देखो zero I plus J plus two K. अच्छा ए सी भी निकाल सकते हो क्या? ए सी, ए सी क्या आ जाएगा दिस माइनस दिस, ये आ जाएगा I plus two J plus zero K. अब देखो इसका क्रॉस प्रोडक्ट निकालने के लिए क्या करोगे आप, निकालना चाहते हो ए बी क्रॉस ए सी, तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास आई जे एंड के, ये आ जाएगा zero one two one two zero. निकाले भाई, ये आ जाएगा I zero minus four minus J, ये हो जाएगा जीरो माइनस टू प्लस के, ये कितना हो जाएगा आपके पास के में वन या माइनस वन। ये तो आ गया आपके पास A B cross A C. अब इसका magnitude निकालते हैं, ये हो जाएगा अंडर रूट सोलह प्लस चार प्लस एक which is equal to root twenty one. अच्छा एरिया रूट ट्वेंटी वन नहीं होगा है ना, वो डिवाइड बाई टू होगा, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा root twenty one by two. तो जब भी साइड्स दे रखी हो तो इस तरीके से करोगे, अगर नहीं, अगर वर्टिसेस दे रखे हैं तो इस तरीके से करोगे, अगर साइड है तो डायरेक्ट क्रॉस प्रोडक्ट लो, आपका आंसर आ जाएगा। चले आगे, आगे चले, ये रहा find the unit vector perpendicular to A plus B and A minus B. तो सबसे पहले तो मैंने क्या किया, इसको P मान लिया और इसको मैंने क्या मान लिया, Q। तो क्या आप P vector बता सकते हैं क्या आएगा? तो आप लिख लें A plus B, A plus B कितना आ गया यहां से, ये आ जाएगा two I plus three J plus four K. Similarly Q vector आ जाएगा दिस माइनस दिस किया zero I minus J minus two K. अब भाई आपको क्या करना है, इन दोनों के परपेंडिकुलर एक वेक्टर निकालना है, इन दोनों के परपेंडिकुलर एक यूनिट वेक्टर निकालना है। पहले क्या करो, वेक्टर निकाल लो, फिर उसको उसके magnitude से डिवाइड करके क्या करेंगे, एक यूनिट वेक्टर निकाल लेंगे। तो भाई क्या करोगे, P क्रॉस Q करके इसके दोनों के परपेंडिकुलर वेक्टर आ जाएगा। बताएं भाई कैसे निकालोगे, ये आ जाएगा I J and K. तो यह आ जाएगा two three four zero minus one and minus two. तो भाई लिखें आई, बताएं भाई, सॉल्व करें, माइनस छह प्लस चार ये हो जाएगा माइनस दो, माइनस जे ये कितना आ जाएगा माइनस चार, और साथ में प्लस के ये आ जाएगा माइनस दो, ये हो जाएगा पी क्रॉस क्यू आ जाएगा। देख लो एक बार, देख लो, माइनस चार और के में आ जाएगा माइनस दो, ठीक है। अब इसके direction में एक यूनिट वेक्टर लिखना है, तो वो क्या हो जाएगा पी क्रॉस क्यू का हो जाएगा, है ना। या फिर इसको क्या मान लो आर वेक्टर, इसको क्या मान लो आर वेक्टर। तो आप क्या आर कैप लिख सकते हो, क्या करोगे इसका magnitude निकाल लो, आर का magnitude बता दो भाई, अंडर रूट चार प्लस सोलह प्लस चार, under root of twenty four, divide मार दो भाई, ये आ जाएगा आपके पास minus two I plus four J minus two K upon under root twenty four, ये हो जाएगा minus I plus two J minus K upon four बाहर निकाला रूट सिक्स, ये आंसर आ जाएगा। आसान है। देखो स्टेप क्या थी, दो vectors के परपेंडिकुलर वेक्टर निकालने के लिए क्रॉस लिया और यूनिट निकालने के लिए उसको उसके magnitude से डिवाइड कर दिया, बस। अब क्योंकि a प्लस बी और a माइनस बी के लिए पूछा था तो पहले a प्लस बी निकाल लिया, फिर a माइनस बी और फिर इन दोनों का क्रॉस निकाल लिया। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? चलें आगे, आगे चलें। अगला, find lambda and mu if this is equals to this, uh, this cross this is equals to zero. सुनना, if a cross b is equals to zero then, then क्या मुझे a और b के बीच का एंगल बता दोगे? जीरो होगा या फिर पाई होगा, है ना, क्योंकि दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट तभी जीरो आ सकता है जब उनके बीच का एंगल कितना हो, जीरो या फिर पाई। तो अगर then, then a vector and b vector are parallel vectors, क्या ये सही बात बोला है मैंने? और कोलिनियर vectors, क्यों? क्योंकि भाई कोलिनियर वेक्टर वही तो होते हैं जिनके बीच का एंगल कितना हो, जीरो या पाई। तो भाई ये पता चल गया कि अगर ए क्रॉस बी जीरो है इसका मतलब दोनों vectors क्या होंगे, कोलिनियर। अच्छा, कोलिनियर की एक कंडीशन मैंने आपको बताई थी, क्या होती है, इनके कोफिशिएंट्स प्रोपोर्शनल होते हैं, होते हैं क्या? और अगर ये होते हैं तो आप क्या बोलोगे, सर ये कोफिशिएंट और ये कोफिशिएंट क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे, है ना। देखो थ्योरी से चलो पूरा, तो यहां से क्या बनेगा, दो छह और सत्ताईस is equals to is equals to यहां पे वन लैम्डा और म्यू।
तो लैम्डा का वैल्यू निकालने के लिए इसको डिवाइड मारा थ्री आ गया, और म्यू का वैल्यू निकालने के लिए डिवाइड मारा ट्वेंटी सेवन बाय टू आ गया। क्या इसको सॉल्व करने की जरूरत थी? करोगे तो उससे भी यही आंसर आएगा। इसका पहले वो डिटर्मिनेंट बना के सॉल्व करो, वो लंबा प्रोसीजर है, पर तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो इसका सवाल तुम्हारे को दिख जाएगा। देखो मैंने अभी तक एक भी फॉर्मूला यूज नहीं किया इसमें, ये तो अपन ने प्रूव किया था, है ना, फॉर्मूला थोड़ी ना है, ये तो चीजें समझी है अपन ने कि दो vectors अगर कोलिनियर है तो उनके कोफिशिएंट्स क्या होंगे, प्रोपोर्शनल, उस तरीके से अपन ने इसको सॉल्व किया। लिख लें इसे जल्दी से, कर लिया ये। चलें आगे, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। यार ये अगला सवाल क्या बोलता है, area of parallelogram whose adjacent sides है। बताइए फॉर्मूला बताइए, ए क्रॉस बी और उसका magnitude, यानी आप क्या करना चाहते हैं, सबसे पहले निकालना चाहते हैं ए क्रॉस बी। भाई बता दीजिए ए क्रॉस बी कैसे निकाला जाता है, आई जे एंड के, और यहां पे कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन माइनस वन एंड थ्री, और फिर यहां पे आ जाएगा टू माइनस सेवन और वन। क्लियर है क्या? यहां से आपके पास आ जाएगा आई, ये आ जाएगा minus one plus twenty one, minus one plus twenty one, minus J, देखना बच्चों ये कितना आ जाएगा, माइनस जे में आपके पास आ जाएगा one minus six, one minus six plus K, K में आपके पास क्या बनेगा, ये आ जाएगा minus seven minus seven plus two. तो इस तरीके से आप ए क्रॉस बी को निकाल सकते हैं। ए क्रॉस बी क्या बनेगा, A cross B is equal to, ये आ जाएगा twenty times of I cap और साथ में plus five times of J cap और साथ में minus five times of K cap. Clear है क्या? अब क्या इसका magnitude आप बता सकते हैं? बताइए जल्दी से बताइए। ए क्रॉस बी का magnitude is equal to under root, इसका स्क्वायर होता है चार सौ, इसका होता है पच्चीस और इसका भी कितना होता है पच्चीस, तो ये हो जाएगा चार सौ पचास। कितना हो जाएगा चार सौ पचास, ठीक है। और सिंप्लीफाई करने का मन है तो आप एक काम कीजिए, पच्चीस को बाहर निकाल दीजिए तो ये आ जाएगा five times of under root. देखना भाई, भाई ट्वेंटी फाइव से इसको डिवाइड किया तो कितना बनेगा, पच्चीस से आठ, सही लिखा है ना ये, हाँ सोलह सत्रह अट्ठारह, कितना आ जाएगा, कुछ गलती कर दिया क्या, सही है एटीन आ जाएगा, है ना। अब और बाहर निकाल दो, फिफ्टीन रूट टू कितना आ जाएगा, पंद्रह रूट टू। स्क्वायर यूनिट यहां पे आप लिखिएगा, इसके देखो यार पॉइंट फाइव मार्क्स कटने के चांसेस हैं अगर आप ये नहीं लिखते हो ना स्क्वायर यूनिट, पॉइंट फाइव मार्क्स आपके काट सकते हैं। चलें आगे, चलें आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। देख सकते हो कोई मुश्किल सवाल नहीं पूछता ये, बस क्या होता है आपका ये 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 बस ये पता ये करना चाहता है कि आप चीजों को याद कर रहे हैं या समझ के कर रहे हैं। जैसे ये सवाल, अब देखो क्या बोल रहे हैं, perpendicular to each this and this, अभी किया था ये सवाल अपन ने, याद करो। अब ये तुम्हारे लिए एक होमवर्क है, ये क्या है तुम्हारे लिए होमवर्क है, है ना, ये होमवर्क है। मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना यार कि इसका आंसर क्या आ रहा है, ठीक है, ताकि मुझे भी अच्छा फील हो कि तुम्हें जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो तुम्हें समझ में आ रहा है। चलते हैं आगे अगले अब कुछ सवालों की तरफ, ठीक है। ये सवाल देखें, सबसे पहले find the value of this. भाई जे क्रॉस के, अब मैंने आपको याद करवाया था कैसे किया था अपन ने, यहां पे आई लिख दिया, ये भाई जे लिख दिया और यहां क्या लिख दिया के, इस तरीके से एरो बना दिया। क्या जे क्रॉस के, आई क्रॉस जे, पहले क्या निकालना है जे क्रॉस के, जे क्रॉस के क्या आई के बराबर आता है, तो लिख दीजिए I dot I plus J, भाई आई क्रॉस के, आई क्रॉस के क्या माइनस जे होता है क्या, यहां लिख दिया माइनस जे प्लस के, यहां पे कितना आ जाएगा I cross J, I cross J होता है बच्चों के। अब बताइए भाई आई क्रॉस आई वन, ये हो गया माइनस वन और ये कितना हो गया वन, ये वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी वन के। आंसर क्या हो गया, इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। चलें आगे, आगे चलते हैं। If theta is the angle between this, ओहो बहुत ही प्यारा सवाल है, देखें भाई ध्यान से सुनना, ए डॉट बी और ए क्रॉस बी का magnitude इक्वल है। अब magnitude लगा दें भाई, इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, magnitude of A, magnitude of B and cos theta, और इसका क्या बनेगा magnitude A, magnitude B and sine theta. भाई ये तो कैंसिल हो गया, ये क्या हो गया कैंसिल, और अगर ये कैंसिल हो गया इसको नीचे लाए तो बच्चों टेन थीटा का वैल्यू वन है तो थीटा कितना आ जाएगा पाई बाय फोर। और इस तरीके से आप इसका आंसर बोल दोगे, क्या इसका आंसर पाई बाय फोर हो जाएगा। तो इस टाइप का अगर तुम्हारे पास सवाल आया तो तुम कर पाओगे क्या, बताओ भाई, कर लोगे? चलें आगे, आगे अगला, show that the direction cosines of the vector equally inclined to axis this, this and this and the, uh, this, ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर तीनों से इक्वली इंक्लाइंड है, यानी वो ये बोलना चाहता है क्या अल्फा और बीटा और गामा तीनों इक्वल है। इक्वली इंक्लाइंड का मतलब यही हो गया कि अल्फा जितना एक्स एक्सिस से इंक्लाइंड है उतना ही वाई एक्सिस से, उतना ही जेड एक्सिस से, यानी तीनों का एंगल भी क्या है सेम। अच्छा मुझे ये बताइए, अगर ये तीनों इक्वल हैं और मुझे ये भी पता है cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, क्या ये वैल्यू वन के इक्वल होती है? और अगर ये वैल्यू वन के इक्वल होती है तो आप ये बोलेंगे ये तीनों इक्वल है, यानी ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर अल्फा, ये भी cos square alpha and this is also cos square alpha, और ये कितना आ गया वन, यानी three times of cos square alpha is equal to one, यानी cos square alpha is equal to one by three, यानी कॉस अल्फा किसके इक्वल आ जाएगा plus minus one by root three. अच्छा कॉस अल्फा क्या एल होता है क्या, और एल direction कोसाइन होता है क्या? यानी मैं क्या बोलना चाहता हूं, एल क्या होता है कॉस अल्फा, एम क्या होता है कॉस बीटा, और एन क्या होता है बच्चों कॉस ऑफ गामा। अब ये तीनों बराबर है तो ये plus minus one by root three है, ये भी plus minus one by root three, और ये भी कितना आ गया plus minus one by root three. और इस तरीके से आपने क्या ये प्रूव कर दिया क्या direction कोसाइंस। तो क्या ये सवाल मुश्किल था?
चार नंबर में अगर ये सवाल आया तो भाई कमेंट बॉक्स में बताना कितने मार्क्स तुम ग्रैब कर सकते हो, है ना। बच्चा डरेगा कहां, ये ये इसको देख के, और सर ये कैसे करेंगे, इजीली आपसे हो जाएगा। चलें आगे, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं अगले सवाल की। देखें क्या बोलता है भाई, ए बी और सी दे रखा है, ठीक है, एक चीज हो गई। डी वेक्टर जो है वो परपेंडिकुलर है ए और बी के। अब मुझे ये बताओ, अगर डी ए और बी के परपेंडिकुलर है तो क्या D vector is equal to lambda times of A cross B आ जाएगा क्या, बोलो भाई, क्योंकि ए और बी के क्या है, परपेंडिकुलर है। और एक और चीज बोल रखा है कि सी डॉट डी पंद्रह है, इससे लैम्डा का वैल्यू अपन निकाल लेंगे। चलिए अब इसको स्टेप बाय स्टेप करते हैं। सबसे पहले अपन क्या निकाल लेंगे बच्चों, A cross B. A cross B अगर आप निकालने जाएंगे ये आ जाएगा आई जे एंड के, और बच्चों यहां पे कितना आएगा आपके पास, ये आ जाएगा वन फोर एंड टू, ये आ जाएगा तीन माइनस दो और सात। तो भाई देखें आई यहां पे आ गया अट्ठाईस प्लस चार बत्तीस, माइनस जे ये आ जाएगा सात माइनस छह which is equal to one, and K ये आ जाएगा माइनस दो माइनस बारह, ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन, ये आ जाएगा ए क्रॉस बी। पर मैंने ये देखा था डी क्या हो जाएगा, D is equal to lambda times of A cross B, ये आ जाएगा thirty two I minus J minus fourteen times of K. क्या ये बात समझ में आ रही है? अब लैम्डा निकालने के लिए इसने एक और रिलेशन दे रखा है, रिलेशन है सी डॉट डी पंद्रह है। तो मैंने क्या किया बच्चों, इसका डॉट ले लिया सी के साथ, तो भाई यहां पे डॉट लगा दें क्योंकि आगे पीछे में कोई फर्क नहीं आता। यहां पे लिख देते two I minus J plus four times of K, ठीक है। एक बार इसको चेक कर लें, अट्ठाईस और चार बत्तीस ये सही है, माइनस जे में सात और माइनस छह एक सही है, और के में माइनस चार और माइनस बारह ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। देखिए भाई सी डॉट डी पंद्रह है तो भाई यहां पे फिफ्टीन आ गया, is equal to lambda times of, देखें ये आ जाएगा सिक्सटी फोर, ये कितना आ जाएगा प्लस वन माइनस फिफ्टी सिक्स, है ना भाई, ये सिक्सटी फाइव नाइन कितना आ गया, nine lambda is equal to fifteen, भाई तीन से काट दो तो three lambda is equal to five, इससे लैम्डा कितना आ जाएगा बच्चों फाइव बाय थ्री, और लैम्डा अगर फाइव बाय थ्री आ गया इसमें रख दीजिए, इसमें रख दीजिए बच्चों, इससे आपके पास क्या आ जाएगा, देखिए भाई लैम्डा अगर फाइव बाय थ्री आ गया तो d is equal to हो जाएगा five by three times of A cross B, A cross B यहां से लिख सकते हैं, ये आ जाएगा thirty two I minus, minus में जे और माइनस कितना आ जाएगा फोर्टीन के, माइनस फोर्टीन के, लिख लीजिए, इसे लिख लीजिए। अब ये सवाल आसानी से हो गया, देखो कुछ भी नहीं था, क्रॉस भी आ गया, डॉट भी आ गया और सवाल भी हो गया। चलें आगे, आगे चलते हैं। अगला ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, दो हज़ार सोलह या पंद्रह में आपके सीबीएसई में ये सवाल पूछा गया था और बहुत सारे बच्चे, देखो सवालों की प्रैक्टिस सब कर लेते हैं, इसकी प्रैक्टिस बहुत कम बच्चों ने की थी। और देखें इसको प्रूव कैसे किया जाए उसकी मैं बात करता हूं। बच्चों सबसे पहले बात करेंगे ए क्रॉस बी के magnitude की। ये क्या होता है, magnitude A, magnitude B and sine theta.
और अगर मैं आपसे बोलूं ए डॉट बी का magnitude क्या होता है, आप बोलोगे सर ए का magnitude, बी का magnitude और कॉस थीटा। बस ये जैसी जिस बच्चे को याद है ना, ये कभी उसका गलत हो ही नहीं सकता। देखें भाई, देखें भाई यहां पे अब मैंने क्या किया, इसको प्रूव करने के लिए एलएचएस देखा। इसका एलएचएस क्या है बच्चों, इसका एलएचएस है magnitude of A cross B का होल स्क्वायर, और ये अगर उसका स्क्वायर देखूंगा तो ये कितना आ जाएगा, ए का स्क्वायर बी का square and sine square theta. ये आपका हो गया पहला। अब बात करते हैं आरएचएस की। आरएचएस देखना भाई, आरएचएस में आपके पास क्या है, ए डॉट ए, क्या ये magnitude ऑफ ए का होल स्क्वायर है क्या भाई? इसको मैंने लिख दिया magnitude ए, इसको ए डॉट बी लिखो अभी, इतना कितना लिख दो ए डॉट बी, यहां पे भी कितना है ए डॉट बी, और ये आपके पास आ जाएगा magnitude ऑफ बी का होल स्क्वायर। देखें भाई इसका डिटर्मिनेंट खोलना आता है, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, ये आ जाएगा magnitude ऑफ ए का स्क्वायर magnitude ऑफ बी का स्क्वायर माइनस माइनस, ध्यान से सुनना, A dot B, A dot B हो गया, और ये वाली चीज क्या बन जाएगी magnitude ऑफ माइनस, बताइए भाई इसका होल स्क्वायर और इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए डॉट बी का होल स्क्वायर लिख लीजिए भाई, ये हो जाएगा magnitude ऑफ ए का, magnitude ऑफ ए का स्क्वायर magnitude ऑफ बी का स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर खोल दिया यहां से कॉस स्क्वायर थीटा। यार कुछ कॉमन निकल रहा है क्या, कॉमन अंदर one minus cos square theta, और one minus cos square theta क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा, और अगर ये साइन स्क्वायर थीटा होता है, क्या एलएचएस और आरएचएस सेम आ गए? और अगर एलएचएस और आरएचएस अगर आपके पास सेम आ गए तो क्या ये आइडेंटिटी प्रूव हो गई? तो यहां से एक आइडेंटिटी जो आपको याद रखनी है वो क्या है कि भाई ए डॉट बी का whole square plus A cross B का whole square is equals to magnitude of A का whole square and magnitude of B का होल स्क्वायर। ये याद रखें, कई बार आपके पास सवाल आएगा जहां पे ये दे रखा है, ये दे रखा है, ये दे रखा है, आपको ये निकालना, इजीली आप इस फॉर्मूले में रख के निकाल लोगे। क्लियर है क्या? तो इस तरीके से ये जो चैप्टर है आप देख सकते हैं, मेन चीज जो आपको फोकस करनी है वो है स्केलर और डॉट प्रोडक्ट के सवाल, ठीक है। बाकी तो देखो कुछ भी चीज मैंने आपको नहीं बोला कि आप इसको याद कीजिए नहीं कीजिए, ठीक है। बाकी इससे ज्यादा मजा आने वाला है नेक्स्ट चैप्टर में, जहां पे इसका एप्लीकेशन आप लोग वहां देखेंगे। क्लियर है क्या? तो उम्मीद करता हूं यार आज का lecture, आज का lecture आपको बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। ब-, बताइएगा कैसा लगा आपको, और ऑल द बेस्ट आप सबको, ठीक है। और ये चैप्टर की आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, इसकी प्रैक्टिस शीट कीजिए, वो बहुत सेलेक्टेड सवाल मैं लेकर आया हूं, पर एक एक सवाल से आपको सीखने को मिलेगा, ठीक है। और आपकी सारी प्रैक्टिस भी उससे हो जाएगी। पीडब्ल्यू की ऐप डालिए, वहां पे वो शीट आपको मिलेगी, उसके सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे, किसी भी सवाल में डाउट है वहां से आप बिल्कुल देख सकते हैं, ठीक है। बाकी जाते जाते एक ही चीज बोलना चाहूंगा यार, देखो आ, इससे पॉजिटिव, इससे नेगेटिव, ये, ये एक, एक लाइन जो मैं बोलता हूं वो उसका रीजन सुनना, उसका एक रीजन है। देखो ये जर्नी बहुत लंबी होती है, है ना, बहुत लंबी होती है। ए, जैसे आप चाहे बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, फिर उसके बाद जेई, अपने कॉलेज, जो भी कॉलेज आपका ड्रीम कॉलेज है उसकी तैयारी करेंगे। जर्नी ऐसे, ऐसा नहीं है एक दो दिन की है, ठीक है। इसके लिए आपने बचपन से मेहनत करी है और इस लंबी जर्नी में कई बार क्या होता है, बच्चा डीमोटिवेट हो जाता है और जब उसको परफॉर्म करने का मेन टाइम आता है ना, उस समय वो डीमोटिवेटेड रहता है, ठीक है। जैसे अभी आपका टाइम है, पेपर्स आने वाले हैं, ये लाइफ टाइम के लिए आपके पास जो मार्कशीट आएगी ट्वेल्थ क्लास की, ज़्यादा यूज होगा नहीं, पर जो नंबर्स है ना, देखो वो नंबर आपके लिए मेन है, ठीक है। लोगों के लिए एक सिर्फ नंबर है, आपके लिए तो ट्वेल्थ का <laughs> हमेशा बच्चा ये, बच्चे से ये पूछा जाता है ट्वेल्थ में कितने हैं, ठीक है, एक सिंपल सा नंबर है, पर इसके लिए कितनी मेहनत करी है वो आपको पता है। बचपन से, नर्सरी क्लास से हर एक टीचर ने आपके साथ मेहनत करी है, ठीक है, आप लोगों ने खुद के ऊपर बहुत मेहनत करी है, ठीक है। और इस टाइम पे अगर कोई बच्चा डीमोटिवेट होता है, उसको लगता है यार ये चैप्टर, अ, मुझे नहीं करना चाहिए, मुझसे तो होगा ही नहीं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, आप कर सकते हो, यू कैन डू इट, ठीक है ना। तो इसलिए मैं आपसे लिए बोलता हूँ कि इससे पॉजिटिव, इससे मोटिवेटेड, और आजकल तो आपके लिए पिकअप लाइन भी स्टार्टिंग में ले, ली जाती है, तो इससे भी आप बिल्कुल अपने आप को मोटिवेट कीजिए और कर सकते हो यार, ये, ये, आ, आप कर सकते हो, आपके ऊपर कॉन्फिडेंस है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, जहां पे अपन थ्री डी करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, इससे पॉजिटिव, इससे motivated. All the best guys, मिलते हैं।